नमस्कार, मेरा नाम है Shalini and you are watching me on online platform of Target with Alok. आज हम बात करेंगे किसके बारे में? कृषि सुधार अधिनियम के बारे में। जो नोन टर्म है, जो ज़्यादा लोग बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं? वो farmer's bill बोल रहे हैं, क्योंकि वो ईजी है कहने सुनने में, बहुत पॉसिबिलिटी है, आगे मैं भी यही टर्म इस्तेमाल करूंगी। लेकिन जो मतलब एक्चुअल है वो क्या है? कृषि सुधार अधिनियम है, एग्रीकल्चरल रिफॉर्म बिल है। अब क्यों farmer's bill की ज़रूरत क्यों पड़ी, किस लिए पड़ी, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, क्योंकि ये जो वीडियो है ये अभी हम लेके आए हैं, काफ़ी देर हो चुकी है इस बारे में बात होते हुए। आंदोलन काफ़ी पहले से चल रहा है, चार महीने पहले से, तो बहुत पॉसिबिलिटी क्या है कि आप बहुत सारी चीज़ें जानते हैं, बहुत सारी चीज़ें नहीं जानते। जब हम बिल की बात करेंगे तो दो तीन चीज़ों की बात आपसे हम करेंगे जो ये बिल से इंक्लूडेड है, मतलब वो तीन चीज़ें जिसके जिसके लिए विरोध हो रहा है, उसके पॉजिटिव नेगेटिव एस्पेक्ट कहाँ से हैं। कुछ नोन टर्म है M S P and A P M C, उसके बारे में क्या है, क्यों ज़रूरत पड़ी, क्यों विरोध हो रहा है, पंजाब हरियाणा के किसान ही क्यों विरोध कर रहे हैं। फिर उसके बाद हम बात करेंगे कहाँ की जो 26 january को जो हादसा हुआ है उसके बारे में बात करेंगे, उसमें क्या दिखाया जा रहा है, क्या एक्चुअली है। ये चीज़ें दोनों जगह वैलिड हैं। किसान बिल में भी जो क्या चीज़ें हैं, क्या दिखाई जा रही हैं, 26 january की घटना में भी है कुछ और, दिखाया कुछ और जा रहा है, तो वो सारी बातें हम यहाँ क्लियर करेंगे इसके अंतर्गत। सबसे पहले बात करते हैं, जब किसी अधिनियम की बात करते हैं तो क्या होता है, सबसे इसी इजी माध्यम क्या है कि आजकल क्या है कि हमारे पास बहुत सारे रिसोर्सेज हैं ये जानने के लिए कि कहाँ मतलब आ, क्या चल रहा है। बहुत कम जान पे, कुछ यहाँ से जान लेते, कुछ वहाँ जान लेते, कुछ यहाँ से, मतलब कुल मिलाकर कन्फ्यूजन बहुत ज़्यादा क्रिएट हो जाती है, क्योंकि एग्जैक्टली बिल क्या है वो देखते ही नहीं है, हम सिर्फ सुनते हैं यहाँ वहाँ से, तो मैनिपुलेशन हो जाता है, हम समझ ही नहीं पाते हैं। तो इसीलिए ये जानना सबसे पहले बहुत ज़रूरी है कि कृषि सुधार अधिनियम क्या है। कृषि सुधार अधिनियम के पहले बात मैं करूँगी एमएसपी की, क्योंकि जब इसकी बात आ रही है, एमएसपी की बात आ रही है, फिर एपीएमसी की बात आ रही है, फिर एमएसपी कहाँ से आया, एपीएमसी कहाँ से आया, बहुत कंफ्यूजन है। फिर अब जब ये चल ही रहा है सब कुछ, तो क्या ज़रूरत है कृषि सुधार बिल की, है कि नहीं? अब जब आया है तो इसमें क्या दिक्कत हो गई है। तो अब बात करते हैं इसके बारे में, आगे सारी चीज़ें हम सारे टर्म्स जानेंगे, क्योंकि ये तीन अधिनियम आए हुए हैं जो पारित किए गए हैं, जैसे कृषि उपज व्यापार एवं वाणिज्य संवर्धन और सुविधा अधिनियम 2020, ठीक है, जिसके अंदर क्या है कि आप जो है एक तरीके से जो ये पहला अधिनियम की अगर आप बात करेंगे, कृषि उपज व्यापार एवं वाणिज्य अधिनियम, मतलब the farmers produce trade and commerce promotion and facilitation act, इसके बारे में जब आप बात करेंगे तो बेसिकली ये क्या है, ये इसी ये जो है मेन एस्पेक्ट है, जो थोड़ा थोड़ा बड़ा एस्पेक्ट है आप मतलब समझने के लिए, काफ़ी चीज़ें हैं इसमें समझने के लिए, सब कुछ इसी के अंदर ही है।
देखिए, ऐसा नहीं कि बाकी नहीं है, बाकी जगह भी तीनों में दिक्कतें हैं। दिक्कत तो तीनों में कुछ कुछ चीज़ें हैं जो पॉजिटिव और नेगेटिव फैक्ट है, ठीक है, लेकिन पहले सबसे पहले हम इसके बारे में, पहले अधिनियम के बारे में जानते हैं। The farmer produce trade and commerce promotion and facilitation. जैसे पहले हम बात करेंगे फार्मर प्रोड्यूस के बारे में, ठीक है, क्योंकि इसको तीन भागों में अगर हम डिवाइड कर लेंगे हमारे लिए हमारे लिए आसान हो जाएगा समझना। द farmers produce मतलब बाल farmer's bill है किस पे? किसानों पर। किसान पर क्यों है? क्योंकि किसान के ही प्रोडक्शन की यहाँ पे बात की जा रही है, उसी का व्यापार होना है, किसान के प्रोडक्शन की बात कर रही है। इसमें मैं आपको बता दूं तीनों चीजें इन्वॉल्व हैं। कौन सी? मतलब खाद्य, जैसे गेहूं चावल जैसी चीजें, फल फूल चीजें और मत्स्य व्यापार, मुर्गी व्यापार, ये सब चीजें इन्वॉल्व हैं, पहली चीज। दूसरा ट्रेड एंड कॉमर्स, अब जब प्रोडक्ट है तो उसका व्यापार भी होगा, व्यापार होगा तो व्यापार में बहुत सारी चीज़ें शामिल होती हैं। जैसे अगर आप ट्रेड की बात करेंगे तो जो टिपिकल व्यापार है, मतलब लेन देन जो है, एक्सचेंज जो है, मतलब बेचना और खरीदना एस्पेक्ट जो है वो ट्रेड में है, मतलब कॉमर्स की छोटी चीज़ जो है वो ट्रेड है। कॉमर्स जब करेंगे आप बेचने खरीदने में और भी चीज़ों की ज़रूरत है, जैसे ट्रांसपोर्टेशन है, पॉलीथीन है, बोरी है, हेन तेन प्रकार लेन, वो सब क्या है, कॉमर्स का हिस्सा हो जाएगा। मतलब जो लार्जर टर्म पे जब स्टैंड करेगा तो वो कॉमर्स हो जाएगा। अब प्रमोशन एंड फैसिलिटेशन क्या है कि जाहिर सी बात है कोई बिल है तो उसके फैसिलिटेशन की भी बात होगी, जाहिर सी बात है कुछ लैंड आप इस्तेमाल करेंगे, कुछ रिसोर्सेज इस्तेमाल करेंगे और भी चीज़ें इस्तेमाल करेंगे, वो सब इसी के अंतर्गत आ जाएगा। अब इसके अंदर बात क्या की जा रही है, ट्रेड एरिया आउटसाइड एपीएमसी। मतलब इसमें क्या है कि एपीएमसी बिल में कहीं नहीं कहा जा रहा है कि एपीएमसी आपका नहीं रहेगा, बिल्कुल ये बात कहीं नहीं कही जा रही है कि एपीएमसी नहीं रहेगा, एपीएमसी रहेगा। लेकिन अब जो ट्रेड है, अभी का जो नियम है वो है कि जो भी लेन देन किसान की होगी वो अपनी पहली जो खरीद बेच है वो जाके कहाँ करेगा, एपीएमसी में ही करेगा। हालांकि इसके और भी डोर हैं, अगर हम इसकी बात करें सिर्फ यहाँ पर एपीएमसी की तो बहुत कम किसान है। इसका जो फायदा है बेसिकली वो पंजाब और हरियाणा के किसानों को ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे गेहूं चावल की खेती ज़्यादा होती है, इरिगेशन अच्छा खासा है उनके पास, उनके पास अच्छे अच्छे इंस्ट्रूमेंट है आज की डेट में, जो सबसे ज़्यादा फायदा है वो उन्हीं को है एपीएमसी से। एपीएमसी से ऐसा नहीं है किसानों को फायदा नहीं हुआ है, लेकिन ज़्यादा पंजाब और हरियाणा के ही किसानों को हुआ है। अब क्योंकि एपीएमसी से ही जुड़ा हुआ आएगा एमएसपी, बेसिकली इन्हीं दो मुद्दों पे बात ही हो रही है कि क्या क्या सारी चीज़ें हैं। अब क्योंकि trade area outside of APMC होगा तो जाहिर सी बात है अब किसान तो इतने बहुत ही कम किसान हैं इतने जिनके वेयर हाउसेज हैं, अपने कोल्ड स्टोरेज हैं, ये बाकी चीज़ें हैं जो वो इस्तेमाल करेंगे। तो बहुत पॉसिबिलिटी है कि कॉर्पोरेट इसमें एंटर करेगा, प्राइवेट कंपनीज इसमें एंटर करेंगी। तो एक ये भी डर है कि कहीं ना कहीं ऐसा तो नहीं है कि धीरे धीरे एपीएमसी हटाने की बात एक्ट में नहीं कही गई है, लेकिन ये लोगों का प्रिजम्पशन है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये एपीएमसी धीरे धीरे हटा दें या जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस हमें मिल रहा है उसको हटा दें, क्योंकि प्राइवेट इंडस्ट्री का इन्वॉल्वमेंट है और प्राइवेट इंडस्ट्री पे लोगों का ट्रस्ट बहुत कम है। ये टर्म उसी तरीके से स्टैंड कर रहा है जैसे लोग डरते हैं, जैसे गवर्नमेंट संस्था में काम करते हैं तो लोग ज़्यादा अपने आप को सिक्योर फील करते हैं कंपैरेटिव टू प्राइवेट। तो कोई भी चीज़ें जब प्राइवेट हाथों में जाने लगती हैं तो लोग लोग भारत में बहुत डरते हैं, उनको लगता है कि अरे इनके ऊपर भरोसा नहीं किया जा सकता, ये क्योंकि पैसे वाले हैं, रसूख वाले, पता नहीं क्या टर्म एंड कंडीशन डाल दें, हम समझ ना पाएँ और ये हमारे साथ गेम कर जाए, ठीक है। तो बाकी इसके क्या पॉजिटिव नेगेटिव एस्पेक्ट है हम आगे बात करेंगे। फिर इसी के अंदर क्या है, इंटरस्टेट और इंटरस्टेट की बात है, मतलब आप दो शहरों में, दो शहरों के बीच में लेन देन कर कर सकते हैं या देश से बाहर भी अपनी खरीदारी कर सकते हैं, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। अब एक बात बताइए आप, जब आप जूता कहीं का भी खरीद के कहीं बेच सकते हैं, मतलब कहीं से भी खरीद सकते हैं और उसे क्या कहते हैं, कपड़े कहीं से भी खरीद सकते हैं, तो क्यों भैया किसानों की सुविधा क्यों नहीं मिलनी चाहिए? जब जूता वाला कहीं से भी जूता बनवा के ले आ रहा है और कहीं पे भी शोरूम में बनवा रहा है, प्राइस भी पहले से ही डिसाइड कर रहा है, मतलब जो आप सिनेरियो आज जूता और कपड़ा में आप देख रहे हैं, वही चीज़ किसान को वो फैसिलिटी क्यों नहीं मिलना चाहिए? आपको नहीं लगता कि किसान के कंपैरिजन में इनकी हालत ठीक है जो जूते और कपड़े बेच रहे हैं? क्यों है? क्योंकि ये बहुत ज़्यादा रेस्ट्रिक्टेड नहीं है, इनके लिए नहीं है कि आप एपीएमसी को जैसी कोई जगह नहीं है जहाँ पे आपको आ, क्या है कि आपको यहीं बेचना है, यहीं खरीदना है, ऐसी कोई चीज़ नहीं है। ये ब्रॉडर लेवल पे अवेलेबल है। तो यहाँ पे भी यही बात की जा रही है। इंटरेस्टेड मतलब अगर लखनऊ का, का कोई बंदा है, अगर उसको लग रहा है कि उसको उसकी फसल का दाम उसको कानपुर में ज़्यादा मिल सकता है, कोई है खरीदार है कि नहीं, कोई वेयर हाउस है ऐसा जो उसको ले सकता है, तो why not, कोई वेंचर है जो उसकी फसल के अच्छे दाम दे सकता है, जाए वो ले अपना बेचे। इसी तरीके से अगर आप इंटरस्टेट की बात करें, दूसरे जैसे सपोज उसको लग रहा है कि हमारे सेब जो है बाहर, भारत के बाहर मुझे अच्छे वेंचर हैं, अच्छे दाम दे रहे हैं, जाए भैया, कोई दिक्कत नहीं है। तो यही बात इसमें कही जा रही है कि जैसे आप बाकी सामान के इम्पोर्ट एक्सपोर्ट जो है इजीली है, वैसे किसानों के सामान के साथ ऐसा जोर जबरदस्ती क्यों हो रहा है? वो भी आज़ाद देश के नागरिक हैं, उनके साथ क्यों ऐसी बात कही जा रही है? अगर आप देखें तो बहुत सारे ऐसे, जैसे आप साउथ कोरिया की बात करें, मतलब साउथ कोरिया के जो लोग हैं उनको किसानों को जो है जैसे आप चालीस रुपए का कोई चीज़ खरीद रहे हैं तो बहुत पॉसिबिलिटी है उनको तीस पैंतीस रुपए मिल रहा है। हमारे यहाँ क्या है, अगर आप चालीस रुपए खरीद रहे हैं, किसान को क्या मिल रहा है, छह रुपए मिल रहा है। मतलब यहाँ पे क्या है, इसकी ज़रूरत क्यों है, ये मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगी, इसलिए बताना चाहूँगी क्योंकि आप देखिए जैसे कि कोई चीज़ आप, आप ना आपको यहाँ फ़ायदा हो रहा है ना ही किसानों को कोई फ़ायदा हो रहा है, दो लोग कौन है। हम कोई चीज़ चालीस रुपए में, जैसे हम कोई चीज़ चालीस रुपए में खरीद रहे हैं, ठीक है, और किसान दस रुपए में बेच रहा है, ठीक है। अब ये भी तो मैं ज़्यादा बता दे रही हूँ, बीच के कहाँ जा रहे हैं ये तीस रुपए जो बीच में है वो बिचौलिए लेके जा रहे हैं, ठीक है। ये जो करंट सिनेरियो है, मतलब जो प्रोडक्ट का मालिक है वो भी इसमें जो मेन दो एस्पेक्ट हैं, प्रोडक्ट को उगाने वाले और खरीदने वाले जो हैं, वो दोनों नुकसान में हैं। जो फायदा किसको हो रहा है, बीच के, के लोगों को हो रहा है। क्यों? क्योंकि मेडिएटर की जो लेयर है वो बढ़ गई है। हालांकि कहने को एक है एपीएमसी, और एपीएमसी का नाम आ रहा है तो साथ में एफसीआई का भी नाम आ रहा है, क्योंकि उसमें इसलिए नाम आ रहा है क्योंकि एपीएमसी ऐसा सरकार का नियम है कि जो एसेंशियल कमोडिटीज़ हैं अगर उनको कोई नहीं खरीदेगा, एसेंशियल कमोडिटीज़ में हालांकि और भी चीज़ें हैं, लेकिन खास करके गेहूं चावल में वो खास ये बात कही जा रही है उनके लिए कि अगर कोई नहीं खरीदेगा तो एफसीआई वाले कहते हैं कि हम खरीद लेंगे। मतलब गवर्नमेंट ये दे रही है उनको कि जैसे आपको कह दिया गया कि भैया एपीएमसी में गया, आपके सामान की बोली नहीं लगी लगी आपको मिनिमम सपोर्ट प्राइस भी नहीं मिला, तो एफसीआई में जाके आप बेच दो, ऐसा गवर्नमेंट कह रही है। लेकिन हो क्या रहा है, एफसीआई में भी वो आपका सामान जो है वो नहीं ले रहे हैं। किसान बेचारा बहुत मशक्कत करके गया, ट्रक वक लेके, ट्रैक्टर में सामान भर के गया। अब एफसीआई वाले के पास गया और बोला कि भैया हमारा जो है सामान बोल रहे हैं कि रद्दी है, खराब है और कोई नहीं ले रहा है, आप ले लीजिए। अभी एफसीआई वाले क्या करेंगे, वो क्या कहेंगे कि आ, अच्छा जो है तुम एक काम करो, अभी जगह नहीं है, ये ऐसा है वैसा है, तुम जाओ दो दिन बाद आना। अब बताइए आपकी ट्रांसपोर्टेशन, बोरी, फलान धमाका, आप समझ सकते हैं कोई इतना बड़ा अकेले तो जाना नहीं, इतना सामान लेके जाना है, तो उसके लिए यहाँ पे मुश्किल खड़ी हो जाती है। अब जैसे ही वो सामान लेके जाएगा, उसमें बिचौलिए एक्टिव रहेंगे, जो एजेंट वगैरह रहेंगे, वो किसान के पास जाएंगे, कहेंगे तुम गए थे और तुम्हारा लिए नहीं, अगर तुम्हारा मिनिमम सपोर्ट प्राइस गवर्नमेंट में सपोज 1860 रखा हुआ है, तुम भैया हमको सत्रह सौ रुपये दे दो और तुम बेच दो, तुम्हें सारी झंझट से छुटकारा। किसान को क्या होता है, वो फ्री हैंड होना चाहता है, उसको लगता है वाह ये तो अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अब वो क्या करेगा, उसी सामान को सत्रह सौ रुपये में बेच देगा, किसान फारिग हो जाएगा उस चीज़ों से। अब यही बंदा जो सत्रह सौ रुपये में चीज़ों को खरीदा है वो जाएगा किसके पास, एफसीआई के पास। ठीक है, जब वो एफसीआई के पास जाएगा तो एफसीआई के लोग आप सामान खरीद लेंगे, उनके पास जगह हो जाएगी। वो क्या करेंगे, रजिस्टर में तो लिखेंगे अठारह सौ साठ रुपए जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस था, लेकिन वो क्या करेंगे, सत्रह सौ रुपए का जो सामान उसने खरीदा है इसी को वो थोड़ा सा बढ़ा के इसको इससे खरीद लेंगे। तो ये जो इनको क्या होगा, इसके बीच में जो बढ़े हुए मतलब रजिस्टर क्या करेगा, वो उसको एफसीआई वाले को रजिस्टर यही करना है अठारह सौ साठ रुपए, लेकिन क्या करेगा एफसीआई वाला कमीशन ले लेगा और उसका सामान भी ले लेगा और मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो उसने किसान को नहीं दिया है, क्योंकि इसके पास तो मार्जिन है अठारह सौ साठ रुपए जो है मिनिमम सपोर्ट प्राइस रजिस्टर पे यही जाएगा, लेकिन ये इससे क्या करेगा, इससे कुछ पैसे बढ़ा के ले लेगा और बढ़े हुए पैसे जाएंगे जेब में और बाकी जो लॉस जाएगा वो गवर्नमेंट का जाएगा। मतलब कुल मिला के ये जो अभी करंट सिनेरियो चल रहा है इसमें गवर्नमेंट को भी घाटा है, फार्मर को भी घाटा है, और जो हम हैं मतलब आम सिटीजन्स जो हैं उनको भी घाटा ही लग रहा है। फायदा किनको लग रहा है? बिचौलियों को, ये जो कमीशन खा रहे हैं। तो लोगों को क्या डर लग रहा है? अब देखिए, जैसे हमने समझाया ना आपको कि कहाँ से ये दिक्कत आ रही है, मतलब एफसीआई का क्या रोल है, एपीएमसी यहाँ पे कहाँ स्टैंड कर रही है। हालांकि अभी पूरा टर्म मैंने आपको नहीं समझाया कि कहाँ एपीएमसी क्या एमएसपी कहाँ से आया है, ये सब नहीं बताया। बस मैंने आपको ये बताया कि करंट सिनेरियो में हो क्या रहा है, कि मतलब मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है, चाहे वो मतलब एफसीआई वाले मेंशन तो कर रहे हैं, लेकिन वो बीच में पैसा खावा के उसका हालत बहुत बुरा है। यहाँ की वेयर हाउसेस भी जो एफसीआई के हैं वो उतने रेलेवेंट नहीं है जितने होने चाहिए, उतने अच्छे नहीं है जो होने चाहिए। हर साल लाख करोड़ के क्विंटल के, के जो तकरीबन अनाज जो है वो सड़ जा रहा है। मतलब कुल मिला के हम उतने कैपेबल नहीं है अनाज स्टोर करने के लिए जो गवर्नमेंट चीज़ें दे रही है जितना होना चाहिए, तो इसीलिए इनको दिक्कत आ रही है। तो यही बात कही जा रही है कि इंट्रा स्टेट इंटर स्टेट हो जाएगा तो जो ये सब चीज़ें हो रही हैं बिचौलियों को इसमें नुकसान हो जाएगा, इसीलिए बवाल भी हो रहा है। जब अब इंटर स्टेट, जब आप लखनऊ का का बंदा कानपुर में कोई चीज़ बेच ले रहा है, जाहिर सी बात उसको एक एक्सपेंड मार्केट मिल रहा है, एक बड़े लेवल पे चीज़ों को बेच रहा है। कोई चीज़ लखनऊ में उग रही है, कानपुर के लोगों को, को वो चीज़ वहाँ नहीं उग रही है, फॉर एन एग्जाम्पल बता रही हूँ मैं, तो वो चीज़ वहाँ पे बहुत पॉसिबिलिटी है कि ज़्यादा दाम मिलेगा, वहाँ के लोग उस चीज़ को खरीदेंगे। या सपोज आउट ऑफ इंडिया मिल रहा है, बहुत ज़्यादा बड़ा किसान है, वहाँ बेचेगा वो, उसको अच्छे दाम मिल रहे हैं, क्योंकि हर ज़मीन जो है खास चीज़ों को उपजाऊ के लिए बनी होती है। अगर आप जाएंगे टाइप्स ऑफ सॉइल उसके इम्पोर्टेंट पे जाएंगे कि कहाँ पे कौन सी फसल खास हो सकती है, हर राज्य जो है में हर चीज़ें तो हो नहीं रही हैं, तो जाहिर सी बात है अगर दूसरी जगह जहाँ पे वो चीज़ की कमी है उसके दाम बहुत पॉसिबिलिटी है कि अच्छे मिल जाएंगे। तो ये इंट्रा स्टेट और इंटर स्टेट का कॉन्सेप्ट यहीं से आया है। जैसे कि कपड़ा आप खरीदने जा रहे हैं किसी ई कॉमर्स साइट पे, तो देखते हैं कि कहाँ से आ रहा है, नहीं ना सीधा कपड़ा पसंद आया, एमआरपी प्राइस डिसाइड है, आपने खरीदा, ठीक है चला गया। अब हार्डली you think which company belongs to this dress, ये सब तो आप सोचते नहीं है ना। तो वो चीज़ जब सब कर रहे हैं भाई, कपड़ा जूता सब बिक रहा है, तो किसान के साथ ये क्यों नहीं है, वो क्यों अपना एपीएमसी से बंद के क्यों रहे, ठीक है। यहीं से निकल के आ रहा है वन नेशन और वन एग्री मार्केट का कॉन्सेप्ट। जाहिर सी बात है जब ऑनलाइन ट्रेडिंग होने लगेगी तो ज़्यादा से ज़्यादा एक मीडिएटर होगा, कोई ई कॉमर्स साइट होगी, कोई एप्लीकेशन होगा, कोई ऐप होगा जो ये डिसाइड करेगा, जिसमें दाम होगा, प्रोडक्ट होगा, होलसेल मार्केट भी होंगे, रिटेलर भी होंगे, काइंड ऑफ ऐसा ऐसा ये क्या है, ऐसा सोचा गया है। इसके बारे में आगे ऐसा हो सकता है कि ऐसा कोई ई कॉमर्स साइट होगा जो ये लेन देन का काम करेगा एक नेशन एक एग्री मार्केट की तरह। जैसे फ़ोन नंबर का देखिए, पहले कैसा स्टडी कार्ड कॉल लगता था और ये कोड लगाओ वो कोड लगाओ, है कि नहीं? नहीं, आज एक नंबर है, कोई स्टडी कोड नहीं है, तो आसान है आपके लिए। तो वैसे ये भी आसान बनाने का एक तरीका है जो कि अच्छा एस्पेक्ट है इस बिल का।
जो है trade area out of APMC. तो इसमें लोगों को ये डर लग रहा है भैया कि बाहर की कंपनीज आएंगी और बाहर प्राइवेट कंपनीज पे लोगों को उतना ट्रस्ट नहीं है। अब इंट्रा स्टेट और इंटर स्टेट पे आप जाएंगे, ये अच्छी चीज़ है, इसी से निकल के आ रहा है वन नेशन और वन एग्री मार्केट, वो भी अच्छी चीज़ है, कोई इसमें दिक्कत नहीं है, क्योंकि वो चीज़ आप हर जगह जो है आप देख रहे हैं उस चीज़ का, का बेनिफिट, चाहे कपड़े हों चाहे जूते हों। तो क्यों नहीं इस कम, इस जगह आ, आ, किसानों के साथ ये अन्याय क्यों होना चाहिए, है कि नहीं। और तीन जो इम्पोर्टेंट फैक्टर हैं, उगाने वाला फार्मर, लेने वाले सिटीजन, नुकसान जो एपीएमसी का उठा रहा है वो गवर्नमेंट अलग से उठा रहा है। अगर आप डेटा उठा के देखेंगे तो आपको लगेगा कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस देने की वजह से गवर्नमेंट को कितना लॉस उठाना पड़ रहा है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं तीनों जो इम्पोर्टेंट पिलर्स हैं वो नुकसान में है। जो बिचौलिए उसमें खा रहे हैं उसमें कुछ लोग जो सेलेक्टिव मुट्ठी भर लोग जो हैं ओलिगोपॉली चला, ओलिगोपॉली चला के वो अमीर बन रहे हैं, तो उन्हीं को बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है इस, इन चीज़ों से। एग्जैक्टली नहीं, कुछ कुछ कमियां हैं भी, वो हम आपको आगे बताएंगे। ये इंटर इंट्रा स्टेट का ही मैंने एग्जांपल लिया था। जैसे कोई चीज़ है जो को, कोई जैसे आगरा का किसान है, आगरा में जैसे उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस में अगर आप देखेंगे तो एक क्विंटल चावल का दाम दो हज़ार बयालीस रुपये था, और वहीं पे गंगटोक सिक्किम में जाएंगे तो वहाँ पे क्या था, चावल का एक क्विंटल चावल का दाम पाँच हज़ार एक सौ दो रुपये था। प्राइस डिफरेंस देखिए। अब आगरा वाला किसान चाहेगा ना कि हम सिक्किम में अपना गंगटोक में जाके अपना बेच दें, उसको पाँच हज़ार एक सौ दो रुपये मिल रहा है, है कि नहीं। अब हो सकता है उसका ट्रा, ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा बाकी सब मिला के भी उसको यहाँ ज़्यादा फायदा हो, तो वो जाए क्यों ना जाए, यही कहा जा रहा है इस बिल में। अब आगे ऑनलाइन ट्रेडिंग, वो जाहिर सी बात है वो हमको पहले समझा चुके हैं, one nation one agri market, agriculture मतलब कोई एप्लीकेशन होगा जो किसान और ये जो खरीदने वाले हैं उनको मिलाएगा। उस ऐप में क्या होगा, होलसेल में जिसको खरीदना है वो खरीदे, जिसको रिटेल में खरीदना है रिटेल में खरीदे, प्राइस का डिस्प्ले जो है वो पहले से होगा, मतलब मोर ट्रांसपेरेंसी आएगी, कम बिचौली, कम कम बिचौली का मिनिमम एक बिचौलिया होगा जो कि वो ऐप होगा, जैसे कि आप ई कॉमर्स साइट में देखते हैं मिंत्रा, फ्लिपकार्ट, अमेजन। अब नो स्टेट टैक्सेस, टैक्स भी इन्वॉल्व नहीं किया गया। ऐसा नहीं कि लखनऊ का बंदा कानपुर जाएगा तो उसको ज़्यादा टैक्स देना पड़ेगा, ना ना ना, कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा, वो भी नहीं है। अब आइए इसके बारे में आगे बात करेंगे। जो ये है कि अब इसमें क्या बात करेंगे, डिस्प्यूट सेटलमेंट मैकेनिज्म की, ठीक है। डिस्प्यूट सेटलमेंट मैकेनिज्म जो है इसका ये बड़ा दिक्कत का है, इस, इसी पर भी, इस पर भी बहुत बवाल हो रहा है। क्यों हो रहा है? इन्होंने जो जैसे कि दो लोग इन्वॉल्व है, कि बेचने वाला खरीदने वाला इन्वॉल्व है, ठीक है। अब डिस्प्यूट भी हो सकता है, जाहिर सी बात है कि बहुत लोग हैं, लेन देन की बात कर लें, क्या पता लेके भाग जाए, है कि नहीं। तो विवाद भी बहुत, व्यापार है तो विवाद भी है, विवाद तो है। तो इन्होंने क्या है, एक कंसिलेशन बोर्ड बनाया है, ठीक है। इसमें क्या किया है, इस कंसिलेशन बोर्ड में क्या है, जो पहली बार आ, मतलब आ, जो एसडीएम है इनकी बातों का जो दो पार्टियाँ होंगी जिनके बीच डिस्प्यूट होगा, उनके सुलह का जो काम करेगा वो कौन करेगा? एसडीएम करेगा। ठीक है, एसडीएम मामला नहीं सुलझा पाया तो ये मामला जाएगा डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट भी मामला डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास जाएगा। हो सकता है जो कलेक्टर है वो अपने ये जो अधिकार है वो किसी एडिशनल कलेक्टर को दिया हो, तो ये भी ये मामला सुलझाने का काम कर सकते हैं। Basically SDM, collector, additional collector, इन लोगों के पास ये मसले जाएंगे। सिविल कोर्ट की इंटरफेरेंस नहीं दी गई है। जो सरकार का इस पॉइंट ऑफ व्यू पे कहना है वो ये कहना है कि जो है वकील का खर्चा किसानों को नहीं पड़ेगा, या बाकी जो केस लंबे चलते हैं, जुडिशरी पे इतना बर्डन है, वो सारी चीज़ें इसमें नहीं हो। तो आ, लेकिन क्या है कि आप कितना ट्रस्ट करते हैं एडमिनिस्ट्रेशन को। अगर आप आज़ादी के बाद की बात करें तो जितना जिम्मेदार जो है आप मानते हैं, जब आप बहुत गुस्सा आता है आप किसी चीज़ को, आपको कहते हैं ये सब जो नेता हैं वो भ्रष्ट हैं, इन्होंने हमारे देश को ख़राब कर दिया है। मैं नहीं कह रही हूँ, ऐसा अमूमन लोग कहते हैं, लेकिन एक चीज़ आप आप इन्वॉल्व करिए कि जितना अगर आप नेता को दोष देना चाहते हैं, आप एडमिनिस्ट्रेशन, ये दोनों चीज़ें पैरेलल चल रही हैं, ठीक है, दोनों की मिली भगत से हैं चीज़ें, दोनों ही उतना जिम्मेदार। अगर आप नेताओं को रिस्पॉन्सिबल मान रहे हैं तो एडमिनिस्ट्रेशन को अलग मत करिए, एडमिनिस्ट्रेशन को जिम्मेदार मान रहे हैं तो नेताओं को अलग मत करिए, ये दोनों पैरेलल चीज़ें हैं। तो लोगों को जो भरोसा है वो उतना ज़्यादा है नहीं, उनको जो ज़्यादा जैसे एसडीएम है, कलेक्टर है, एडिशनल कलेक्टर है, इन पर इन पर सरकारों का बोलबाला है, ये बात किसी से छिपी नहीं है, मतलब मुझे मत कहिएगा, लेकिन एक्चुअली ये बात किसी से छिपी नहीं है, इसीलिए लोग इनके ऊपर ट्रस्ट करने से ज़्यादा किस पे ट्रस्ट करते हैं, ये किस पे करते हैं, कोर्ट पे करते हैं, जुडिशरी सिस्टम पे, क्योंकि इन पे बोझ बना पाना सरकार के लिए उतना मुश्किल, जो उतना आसान नहीं होता जितना एडमिनिस्ट्रेशन पे होता है। तो लोगों का भरोसा सिविल कोर्ट में है, तो कम से कम एक ट्राइब्यूनल तो करना चाहिए कि सिविल कोर्ट, चाहे आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ले लीजिए, चाहे आप हाई कोर्ट ले लीजिए, कम से कम लास्ट तक अगर विवाद का जो है वो सुलह नहीं हो तो कोर्ट में लोग जा सकें। ये चीज़ होनी चाहिए जो नहीं है, और ये चीज़ गलत है कहीं ना कहीं पॉइंट ऑफ व्यू से। तो मतलब डिस्प्यूट सेटलमेंट मैकेनिज्म जो है वो भी थोड़ा वीक पड़ रहा है, जहाँ पे ये विवाद भी हो रहा है, क्योंकि लोगों का भरोसा उतना नहीं है। सरकार हालांकि उसको पॉजिटिव एस्पेक्ट में दिला दिखा रही है, लेकिन फिर भी ये चीज़ मुझे लगता है अगर सुधार करते हैं इस बिल में तो ये करना चाहिए। आगे मूल्य आश्वासन और कृषि सेवाओं पर किसान सशक्तिकरण और संरक्षक समझौता अधिनियम 2020, the farmers employment and protection agreement on price assurance and farm services act 2020। अब बात करते हैं मूल्य निर्धारण विवाद निपटारे की। ये क्या है, ये पूरी तरीके से वही है, कॉन्ट्रैक्ट वाला सिस्टम यहाँ पे आएगा।
इसके अंदर क्या कहा जा रहा है? पूर्व निर्धारण, मूल्य का जो निर्धारण होगा वो पहले से हो जाएगा। कॉन्ट्रैक्ट का मतलब शुरू से एक जो है कॉन्ट्रैक्ट बनेगा। जैसे कि सपोज वेल नोन कंपनी, आप रिलायंस मार्केट ले लीजिए, रिलायंस फ्रेश कोई मार्केट है, उसने क्या किया, उसको चाहिए कि उसको चिप्स बनाना है, चिप्स हर जगह मिलती है, ज़्यादा कॉमन है, तो क्या है अगर उसको चिप्स बनानी है तो सही नहीं तो थोड़ा बहुत चाहिए उसको चिप्स, थोड़ा बहुत तो चाहिए ना उसको, बहुत क्वांटिटी में चिप्स चाहिए, है कि नहीं। तो वो क्या करे कि एक अग्रीमेंट डिसाइड करें कि कहाँ, मतलब ऐसा है कहाँ कौन सी वो जगह है जहाँ पे आलू अच्छे हो सकते हैं, ठीक है। और एक वहाँ पे किसानों को जाहिर सी बात है उसमें एक किसान नहीं होंगे या बहुत, क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में आलू चाहिए, तो बहुत ज़्यादा किसानों के साथ वो क्या करें, एक एग्रीमेंट बनाए जिसमें कंपनी की चीज़ें होंगी। जैसे इसके अंतर्गत ये कहा जा रहा है कि मूल्य निर्धारण पहले से होगा। मूल्य निर्धारण जब होगा तो इसमें बहुत सारी सिक्योरिटी भी होंगी, बहुत सारे डिसएडवांटेज भी होंगे। कैसे? इसमें दोनों चीज़ें लिखी जाएंगी। पहली कि जैसे कि उनको आलू चाहिए, अपने जो एक्सपर्ट हैं उनसे उनको पता है कि उनको किस तरीके के आलू चाहिए चिप्स बनाने के लिए, वो होगा। अब जब सारी चीज़ें वो अपने हिसाब से उसमें पॉइंट आउट करेंगे, सपोज रिलायंस फ्रेश है, उसने काउंट कराया कि मुझे ऐसी ऐसी चीज़ इतनी क्वांटिटी में आलू चाहिए, ये चीज़ें इस्तेमाल करेंगे, ये टेक्निक, ये फर्टिलाइजेशन, ये जो है बायोपेस्टिसाइड, ये सारी सारी चीज़ें जो है हमको चाहिए कि आप इन सब चीज़ों से ये इतनी क्वांटिटी में हमको इस तरीके का आलू दीजिए। अब इस अग्रीमेंट में सब मेंशन होगा कि कंपनी क्या सुविधा देगी किसान को, सब कुछ देगी वो किसान को यहाँ पे, क्योंकि वो प्रायर एग्रीमेंट में लिखा है। अब इसमें किसान को सिक्योरिटी है कि उसको प्राइस भी पहले से सब कुछ जोड़ के लिखा है कि इतने से जो है इतने रुपए में हम आपका जो सामान है वो खरीदेंगे, आपका जो जितना भी आप आलू उगाएंगे हम इतने में खरीदेंगे, चाहे मार्केट में जो भी प्राइस हो, हम आपसे इतने में, सपोज बीस रुपए किलो अगर है तो हम बीस रुपए किलो ही खरीदेंगे, मार्केट में भले ही वो दस रुपए हो पाँच रुपए हो, इससे कोई मतलब नहीं है। मतलब सब कुछ पहले से डिसाइड होगा, कंपनी को पता होगा कि हम इतना मतलब कितने क्विंटल आलू हमको किसान से लेना है, ठीक है, ये पता होगा। किसान को पता होगा कि मेरी जो फसल का प्राइस क्या है, मतलब कोई इनसिक्योरिटी यहाँ पे नहीं आएगी। लेकिन इसके जो गलत, इसके अंतर्गत सब कुछ आता है। कृषि उपज के उत्पादन, गेहूं चावल भी हो सकता है किसी को ज़रूरत हो तो, पशुपालन जो है, मत्स्य पालन जिसको अगर मतलब उससे कोई डेयरी प्रोडक्ट का है वो भी आएगा। अगर ये इसकी बात करें, सब हॉर्टिकल्चर, फल फूल, मतलब इसके अंदर सब कुछ है। कोई भी किसान जो भी चाहे गेहूं चावल की खेती करता है, फल फूल खेती करता है, मछली पालता है, मुर्गी पालता है, वो सब इसके अंदर है। मतलब कोई भी इनसे जो भी उनको प्रोडक्ट चाहिए, अंडा बेचने वाली कंपनी है सपोज आ जाती है, तो जो भी कंपनी है वो पहले से प्रायर एग्रीमेंट करेगी मुझे इतने अंडे चाहिए और ये ये रेट में हम लेंगे। अब यहाँ पे बहुत जो है सुविधा मिल रही है किसान को भी, किसान को उस फ्लक्चुएशन से सुविधा मिल रही है किस कि हमको प्राइस का जो डर है कि पता नहीं हम खेती कर तो रहे हैं लेकिन वो उसे क्या कहते हैं, उसका प्राइस पता नहीं क्या मार्केट में दिक्कत आ जाएगा, क्योंकि वो यूजुअली उसमें नुकसान उसको होता है। तो ये चीज़ सेटलमेंट है। लेकिन अब क्या हुआ कि बीस रुपए में किसान ने डील तो कर ली, लेकिन प्राइस बाहर बढ़ गया, ठीक है। तो यहीं पे, यहाँ पे भी एक चीज़ ऐड करनी चाहिए मुझे लगता है कि अगर प्राइस ये जब अग्रीमेंट किया जाए, कंपनीज अग्रीमेंट करें, तो ये मेंशन हो कि कम से कम हम आपको इतने पैसे तो देंगे आपको, लेकिन अगर मार्केट का प्राइस ये है तो थोड़ा बहुत हम इसमें फ्लक्चुएशन कर लेंगे, मतलब जैसे तीस चल रहा है तो पच्चीस पे सेटलमेंट कर लेंगे मिनिमम, मतलब एक हो कि मिनिमम इतना देंगे, उसके बाद आगे हम आपस में सेटलमेंट कर लेंगे कि कितने पे हमें बेचना खरीदना है। तो ये चीज़ ज़्यादा और बेहतर हो जाएगी। मूल्य निर्धारण मतलब इसमें पहले से होगा, वही कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग जिसकी बात की जा रही है। कॉन्ट्रैक्ट में जूते कपड़े की अगर बात करेंगे तो आज की डेट में कॉन्ट्रैक्ट पे जूते कपड़े मिलते हैं, उनको पता होता है, जैसे कपड़े खरीद के लाए, फला कंपनी ने बोल दिया कि हमको पचास कोट चाहिए, और तो वो हो रहे, इसके रेट ऐसे ऐसे होंगे, ये सारे डिस्प्ले होंगे, मतलब ट्रांसपेरेंसी ज़्यादा है, ये चीज़ हो रही है कॉन्ट्रैक्ट की मार्केटिंग। तो यहाँ पर भी वो चीज़ लागू करने की बात की जा रही है। अब यहीं से सवाल ये निकलता है कि कंपनीज जो अग्रीमेंट कर रही हैं वो उस अग्रीमेंट में वो क्या ही लिख दें, हम समझ ही ना पाए। किसान भोला है भाई, जाहिर सी बात है, उतना पढ़ा उतना तो कैपेबल नहीं है जितना एक कंपनी के एम्प्लॉयज हैं, या बहुत ज़्यादा वो कानून के जानकार लोगों को हायर कर लेगी, उसमें क्या ही लिख दें। तो एक इसका एक जो बीच का रास्ता निकाल सकते हैं वो आप ये निकाल सकते हैं कि जैसे कुछ जगह आप जाइए, जैसे आप एयरफोर्स डिपार्टमेंट में जाइए कोई कंप्लेन करने के लिए, तो मोस्टली एयरफोर्स डिपार्टमेंट हो, मिलिट्री डिपार्टमेंट, तो वो क्या करते हैं, एक एक एप्लीकेशन फॉर्म उनका प्री डिजाइंड होता है, उससे बाहर और उससे अंदर आप उसमें कुछ लिख नहीं सकते। वहाँ कोई एक एप्लीकेशन जो हम लोग लिखते हैं ना वैसा नहीं जाता, वहाँ पे उसमें आपको फिल करना होगा प्रॉब्लम कहाँ आ रही है क्या है। तो उसी तरीके का एक कोई आप जो है मॉडल टाइप का तैयार करा, करा लीजिए एग्रीमेंट का, जिसमें उसके एक्स्ट्रा कुछ लिखा जाता है तो वो वैलिड नहीं होगा, मतलब उतनी ही चीज़ें आप रेट क्या होगा और बाकी चीज़ें जो है सीरीज हैं, एक मॉडल तैयार कर लीजिए जिसमें ज़्यादा कुछ वो कर ही नहीं पाए, वो अगर वो करते हैं तो वो शून्य माना जाएगा, तो इस विवाद को बहुत सिंपल निपटारा हो जाएगा। अगर वो अलग से उसमें अलग कोई चीज़ एडिशनल नहीं बना सकते हैं उस प्रॉपर अग्रीमेंट जो प्री डिज़ाइन पेपर होगा, बस कुछ चीज़ें उसमें फिल करनी होगी नॉर्मल, जैसे रेट क्या डिसाइड हुआ है, किस चीज़ की खेती करने वाले, मतलब एक नॉर्मल डिस्क्रिप्शन जो है वो होना चाहिए, कौन सा उनका जो है अगर नाम मेंशन होना चाहिए, कौन सा अधिकारी कंपनी की तरफ से देखने आ रहा है, जैसे कि क्या पेस्टिसाइड वाला अलग होगा जाहिर सी बात है, और क्या खाद लग रही है, क्या मतलब जो भी चीज़ें इन्वॉल्व हैं, जो जो चीज़ें हैं, जो जो चीज़ें उस सुपरविजन में जो जो पर्सन इन्वॉल्व होंगे, ट्रांसपेरेंसी दिखाते हुए उनके नाम हो, फला बंदा कौन सा डिपार्टमेंट देख रहा है, किसान के पास जा रहा है, तो वो सारी चीज़ें उसमें पहले से सिर्फ नाम बदले, बाकी चीज़ें वही रहें। तो ये उसका जो है ये एक वो हो सकता है, उसे क्या कहते हैं, सॉल्यूशन हो सकता है। विवाद निपटान का तो विवाद निपटान का वही चीज़ें हैं जो मैंने आपको पहले बताई, वही है कि एक कॉन्सिलेशन बोर्ड होगा इनका, एसडीएम के पास जा सकते हैं, डीएम के पास जा सकते हैं। तो लोगों का ट्रस्ट यहाँ पे भी नहीं है, जाहिर सी बात है, सेम प्रोसीजर है, सिविल कोर्ट में एंट्री नहीं दी गई है, तो जिससे लोगों को दिक्कत हो रही है, वो ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं, उनको बहुत पॉसिबिलिटी है। मैं भी यही कहूँगी कि यही यहाँ पे मतलब बात जो है वो सही भी है कि जुडिशरी का इन्वॉल्वमेंट ज़रूरी है, क्योंकि जाहिर सी बात है जितना प्रेशर गवर्नमेंट का एसडीएम डीएम पर होगा या कोई प्राइवेट कंपनी बना पाएगी डीएम एसडीएम से, उतना क्लोज किसान नहीं होगा। तो एक बीच का पाथ निकालना चाहिए यहाँ पे, जैसे विवाद निपटान का, जैसे डिस्प्यूट का इन्होंने एसडीएम डीएम किया है, ठीक है रखिए, लेकिन उसके साथ आप एक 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 चीज़ ये करिए विवाद निपटान के लिए कि एक कोई बीच का पाथ निकाल लीजिए, <laughs> बुद्धा वाला रास्ता निकालिए। दो लोग जैसे निपटान नहीं हुआ, एसडीएम के पास गए, निपटान नहीं हुआ, उसके बाद क्या है एक बीच का पाथ ये निकालिए कि कुछ लोग जो हैं वो किसान की तरफ से होंगे, फार्मर की तरफ से होंगे दो लोग, दो लोग जुडिशरी की तरफ से होंगे और दो लोग कंपनी की तरफ से होंगे, ठीक है। जब ये सारी चीजें होंगी एक बीच का रास्ता निकल आएगा, ठीक है। यहाँ पे भी नहीं होता है तो फिर हाई कोर्ट या सिविल कोर्ट मतलब डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जो है किसान जा सकता है अपनी सहूलियत के हिसाब से। दो स्टेज ऑलरेडी दी गई है, अगर किसान बचना चाहता है तो बच सकता है, नहीं तो अगर वो कोर्ट जाना ही चाहता है तो भाई जाए, क्योंकि न्याय को हम इस बेसिस पे नहीं रोक सकते हैं कि तुम्हारा खर्चा होगा, होगा तो होगा, लेकिन वो जाएगा। तो ये विवाद डिस्प्यूट सेटलमेंट का जो है उसमें थोड़ी चेंजेस करने की ज़रूरत है। अब आगे बात करते हैं तीसरे वाले पे। हम्म आवश्यक वस्तु अधिनियम 2020, the essential commodities amendment act 2020। जब इसकी बात करेंगे तो क्या है कि इसमें ये चीज़ कही, जहाँ हमारे यहाँ ये ऐसा है कि एसेंशियल कमोडिटी एक्ट में क्या है कि कुछ चीज़ें आवश्यक हैं, जैसे गेहूं, चावल, तेल, प्याज, लहसुन, ये सारी चीज़ें क्या हैं, ज़रूरी हैं। जो खान पान हमारा है वो आ, मतलब आ, उसमें ये चीज़ें ज़रूरी हैं। तो दो लिस्ट है, गवर्नमेंट के पास एक लिस्ट होती है एसेंशियल चीज़ों की, उनका क्या है बहुत ज़्यादा भंडारण नहीं कर सकते हैं, ठीक है। ये इसमें अंदर यही कहा जा रहा है कि अब ये जो है एसेंशियल कमोडिटी एक्ट से जो ज़रूरी चीज़ें होंगी उनको निकाल दे रहे हैं, तो क्या है इससे ये दिक्कत आएगी कि जो भंडारण, जैसे लोग अभी क्या है कि भंडारण के विरुद्ध क्यों है सब, इससे पहले ये बात आती है क्योंकि क्या है एसेंशियल चीज़ें मार्केट से वो क्या करते हैं, कुछ लोग रसूखदार वाले जिनके वेयर हाउस है, कोल्ड स्टोरेज है, वो क्या करते हैं सारे जो माल होते हैं एक जगह से खरीद लेते हैं। जैसे सपोज प्याज की आपने सुनी होगी, टमाटर की आपने सुनी होगी, वो खरीद लेते हैं। जब खरीद लेते हैं प्याज टमाटर तो मार्केट में क्राइसिस हो जाएगी, वो अपने पास रख लेंगे। अब जब क्राइसिस हो जाएगी दाम बढ़ जाएगी, दाम बढ़ जाएगा तो वो चीज़ें रिलीज कर देंगे। देखो जब खरीद लिए हैं, व्यापारी के पास है, आप ऐसे जाएंगे देवे नहीं करेगा, कहेगा है ही नहीं है। फिर बाद में जब दाम बढ़ जाएगा तो कहेगा हाँ हाँ आ गया है, आ गया है, फिर वो देगा, फिर आप खरीदेंगे, लेंगे, चीज़ें होंगी, ठीक है। तो एसेंशियल कमोडिटी एक्ट से चीज़ें जो एसेंशियल चीज़ें हैं वो निकाल दी गई हैं। गवर्नमेंट का मानना ये है कि ये चीज़ कब आई थी, एसेंशियल कमोडिटी का एक्ट तब आया था जब कुछ ज़रूरी चीज़ें हमारे यहाँ शुरू से बात करते हैं, जैसे यहाँ से बात करते हैं कि एमएसपी कहाँ से आया या कहाँ से ये चीज़ें आई, कहाँ से ये जो सब्सिडी के अंदर फूड आया। क्योंकि जब आज़ाद हमारा देश हुआ था ना, तो क्या है कि हमारे यहाँ खाद्यान्न उतना था नहीं, हम लोग अमेरिका से इम्पोर्ट कर रहे हैं, मतलब चीज़ें जो हैं वो ला रहे थे कि हमारे यहाँ खाद्यान्न पूरा हो। 1962 के आसपास अगर आप जाएंगे, फिर उसके बाद ही जो है एमएसपी की बात आई, ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ, जिसी का फ़ायदा क्या है पंजाब हरियाणा को ज़्यादा मिला, क्योंकि जो ज़्यादा अवेयर था मतलब ज़्यादा उसको फ़ायदा हुआ, तभी ये सब कॉन्सेप्ट आने शुरू हुए थे। लेकिन जब एमएसपी आ गया, लोगों को प्रोत्साहन मिल गया कि हाँ भाई कुछ सिक्योरिटी है, अगर हमारी जो फसल है वो किसी और जगह कोई नहीं ले रहा है, तो एक तो एसेंशियल कमोडिटी एक्ट में जनरली क्या है कि कई सामान है, गेहूं चाल, गेहूं चावल दलहन भी है, लेकिन क्या है कि गेहूं चावल को ये खास तरीके की वरीयता है कि अगर कोई नहीं लेता है एपीएमसी मंडी में तो सरकार ले लेती है, ठीक है। तो वो प्रोत्साहन की तरह काम हुआ। गेहूं पंजाब हरियाणा इन लोगों ने क्या किया, इतना जम के गेहूं चावल उगाई। बाकी लोगों यूपी में भी अगर आप जाएंगे तो अच्छा खासा परसेंटेज दे रहे हैं, 23 के आसपास है, एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है, लेकिन हाँ कंपेरेटिवली अगर पंजाब हरियाणा की बात करेंगे तो बाकी स्टेट कम है। गेहूं चावल इतना ज़्यादा उगाए कि अब हम जो है एक्सपोर्ट करने कंडीशन में है, इंपोर्ट करना हमें नहीं पड़ता है खाद्यान्न। तो बेसिकली इसका फ़ायदा इन लोगों को मिला, चाहे एमएसपी की मिनिमम सपोर्ट प्राइस की करिए, चाहे ग्रीन रेवोल्यूशन के तहत जो भी चीज़ें मिली, इरिगेशन के वगैरह की व्यवस्था की गई, तो ये सारी चीज़ों का फ़ायदा पंजाब और हरियाणा को मिला। आज यही रीज़न है कि वो क्या कर रहे हैं, उनको ज़्यादा घाटा होगा। जैसे आप बात करिए अगर farmer's bill की, तो जो Agriculture है वो राज्य सूची का विषय है, लेकिन कुछ कुछ चेंजेस करके नेहरू जी ने इसको क्या किया था, उन्होंने उनको भाप दिए थे कि उससे वैसे काम नहीं चलेगा, तो उन्होंने कुछ कुछ चीज़ें इसमें क्या है ऐसी कर दी हैं जो समवर्ती सूची में भी हैं, मतलब उसमें केंद्र इंटरफेयर कर सकता है। केंद्र इंटरफेयर अगर करेगा तो मतलब अगर दोनों ने उस पर कानून बनाए हैं तो ऐसा कानून है कि उस पर केंद्र का ही कानून प्रभावी होगा, ठीक है। तो इसीलिए ये इस पे भी कहा जा रहा है कि ये जो है, क्योंकि कृषि जो है वो राज्य सरकार का मुद्दा है, तो उस पर केंद्र सरकार इंटरफेयर क्यों कर रही है। तो आ, बहुत लोग ऐसे उड़ती उड़ती खबर आई थी कि हम इस बिल को, ये बिल जो है संवैधानिक भी है, तो संवैधानिक तो करार दिया ही नहीं जा सकता ये जो बेसिस गिनाए जा रहे हैं उस पर, क्योंकि ये बात है समवर्ती सूची में अगर ऐसा है कि केंद्र और राज्य दोनों ही इन्वॉल्व है नियम में, तो केंद्र का नियम प्रभावी होगा। तो सच यही है कि इस बेसिस पे इस बिल को नकार नहीं सकते हैं आप, ठीक है। अब जब दूसरी बात हम लोग कर रहे थे कमोडिटी एक्ट की, कि अमेंडमेंट की, तो उसमें गवर्नमेंट यही कर रही है कि जो बेसिकली एसेंशियल सामान की जो डाली गई है एसेंशियल चीज़ों की लिस्ट बनाई गई है कि भैया ये चीज़ एसेंशियल में आते हैं, इनका भंडारण आप नहीं कर सकते, ऐसा कुछ नहीं, आप भंडारण कर सकते हैं, उन चीज़ों से हटा देंगे। सरकार का ऐसा मानना है कि अब हम इस कंडीशन में हैं कि ये सेग्रीगेशन करने की हमको ज़रूरत नहीं है कि क्या एसेंशियल है और क्या नहीं है, लोग हमारे पास पर्याप्त मात्रा में है कि हम इस इस पे बाध्य करने की हमको ज़रूरत नहीं है। अगर हम बाध्य करते हैं तो इससे व्यापारी को भी क्या है, बुरा लगता है कि हम हाँ इकट्ठा नहीं कर पा रहे हैं, सामान जो है वो स्टोर नहीं कर पा रहे हैं, व्यापारियों को ये चीज़ बुरी लग रही है, बुरी लग रही है प्रेजेंट कंडीशन में। लेकिन जब आप आवश्यक ये एक्ट आ जाएगा तो आप ये बाध्यता खत्म हो जाएगी, जो क्या है कि एक सर्टेन क्वांटिटी के बाद आप चीज़ें स्टोर नहीं कर सकते हैं, तो ये बाध्यता खत्म हो जाएगी। तो इस चीज़ से भी लोगों को, को ये प्रॉब्लम है। इसमें क्या प्रॉब्लम ये गिना रहे हैं, ये प्रॉब्लम काउंट करा रहे हैं कि इससे क्या होगा कि एक आर्टिफिशियल डिमांड भी क्रिएट की जा सकती है। आर्टिफिशियल डिमांड कैसे क्रिएट कर सकते हैं, सामानों को क्या करेंगे, ये इकट्ठा कर लेंगे बीच में, मतलब इकट्ठा खरीद लेगा कोई भी वेयर हाउस और फिर बोलेगा अब तो सामान है ही नहीं है। जैसे ही डिमांड बढ़ जाएगी वैसे ही वो सामान रिलीज कर देगा और फिर भारी दामों में बेचेगा। तो इस वजह से लोगों का मानना यह है कि एसेंशियल कमोडिटी एक्ट जो है वो नहीं हटना चाहिए, ऐसा सबका मानना इसमें हो रहा है। अब इसमें क्या है, सात मुख्यमंत्रियों की एक उच्चाधिकार प्राप्त समिति ने कृषि विपणन और अवसंरचना में निजी निवेश को आकर्षित करने के लिए एसेंशियल कमोडिटी एक्ट 1995, मतलब जो आवश्यक वस्तुओं के उत्पादन, आपूर्ति और नियंत्रण का प्रावधान करता है, में परिवर्तन करने की अनुशंसा की थी। कुल मिला के इन शॉर्ट अगर आप जानेंगे तो यही है एसेंशियल कमोडिटी एक्ट की, मतलब अभी सिनेरियो ये है कि एक नियंत्रित मात्रा से ज़्यादा अगर आप स्टोर करते हैं तो वो आप क्रिमिनल कहलाएंगे अगर पकड़े जाएंगे तो। लेकिन अगर ये एक्ट आ गया तो ये चीज़ें हट जाएंगी। कोई भी इंसान, एक सर्टेन कंडीशन बनाई गई है, युद्ध जो है, अकाल है और किसी चीज़ की बहुत ज़्यादा महंगाई बढ़ गई है, कुछ कुछ सिचुएशन रखी गई, इसके अलावा आप भंडारण कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। और कुछ लोगों को इसमें भी छूट दी गई है, अगर अकाल है, महामारी है और महंगाई है बहुत ज़्यादा, ये सारी चीज़ें हैं, तब पर भी कुछ बड़े फार्म होंगे उनको छूट है। जैसे कैसे छूट है, इसमें कोई गलत बात नहीं कही जा सकती। जैसे सपोज आप अमूल का एग्जाम्पल ले लीजिए, उसको बहुत ज़्यादा वो दूध, दूध से दही बनाने का काम कर रहा है, अगर उसको है कि 1000 लीटर की दूध की ज़रूरत है उसको दही बनाने के लिए और उसके पास उस, उतना वेयर हाउस है रखने के लिए, तो वो चाहे जो ये कंडीशन जो भी दी गई है, अकाल, महामारी और ये बाकी चीज़ें, उसके बाद भी वो उतना भंडारण कर सकेगा। ये बात भी है क्योंकि वो जाहिर सी बात है वो उतना उसको ज़रूरत है उतने दूध की ताकि वो उसकी दही बना के बेच सके। अब बात करते हैं, ये क्यों बात की जा रही है यहाँ एपीएमसी की।
बिहार क्योंकि यहाँ पे बात क्या रही, लोगों को डर कैसा सता रहा है कि एपीएमसी हट जाएगा, एमएसपी हट जाएगा। हालांकि ऐसी कोई बात कही नहीं गई है कि एमएसपी हट जाएगा या एपीएमसी हट जाएगा, लेकिन लोगों का ये प्रिजम्पशन है कि ये ऐसा हो सकता है। क्या होता है ना, जैसे सरकार कोई चीज़, कोई प्रपोजल ना अच्छे फॉर्म में ही देता है, हैं अभी जैसे कोई कोई भी कोई भी प्रपोजल हो वो अच्छे फॉर्म में ही देता है। तमाशा उसमें कब होता है, बाद में, है कि नहीं? जब तमाशा होता है तब वो बातें सामने आती हैं। ये लोगों का प्रिजम्पशन है कि एपीएमसी को धीरे धीरे ख़त्म करेंगे। कैसे ख़त्म करने की बात कर रहे हैं आगे जानेंगे। एमएसपी भी ख़त्म करने की बात कर रहे हैं क्योंकि सबको पहले से पता है एमएसपी सरकार के ऊपर बर्डन है पूरी तरीके से, उनको इससे लॉस ही हो रहा है पूरी तरीके से। तो इस वजह से लोगों के दिमाग में प्रिजम्पशन है कि सरकार ये बहाना ला रही है कृषि अधिनियम, सुधार अधिनियम के बहाने कि इससे पल्ला झाड़ने की बात कर रही है कि प्राइवेट इंडस्ट्री को उसमें घुसेड़ेंगे, खुद भाग जाएंगे और फिर आ, कोई बात नहीं, आपस में निपट लो वाला मामला, ये चीज़ है। इसीलिए किसान डर रहा है इसमें। जो किसान की जो सिक्योरिटी है वो उसको लग रहा है कि खतरे में लग रहा है। कुछ कुछ चीज़ें गड़बड़ है, जैसे डिस्प्यूट सेटलमेंट का मैंने बताया, उसमें कुछ चीज़ें उसमें जोड़नी चाहिए, सुधार करना चाहिए, सुधार की ज़रूरत तो है। अब बात करेंगे जैसे एपीएमसी हटाने पे इतना डर क्यों, ये भी हम बात करेंगे। दो एग्जाम्पल लिए हैं मैंने, एक बिहार के, एक महाराष्ट्र के। बिहार के क्यों? अब बिहार में 2006 में क्या है कि एपीएमसी का रोल जो है वो ख़त्म कर दिया गया। अब बिहार का एग्जाम्पल इसलिए मैंने लिया क्योंकि जाहिर सी बात है आज के दौर में भी कोई बिहार में किसानों की अच्छी कंडीशन नहीं है कि, लेकिन उसकी वजह आप एपीएमसी को भी नहीं ठहरा सकते कि एपीएमसी हट गया इसीलिए नहीं है। आ, मामला ठीक ठाक चल रहा है, ऐसा नहीं है, चीज़ें वेयर हाउसेज हैं, चल रहे हैं, मामला चलेगा ही, लेकिन बहुत अच्छी कंडीशन एग्जाम्पल एपीएमसी हटने का यहाँ पे नहीं है। दूसरा एग्जाम्पल क्या है, आप महाराष्ट्र का लेंगे। महाराष्ट्र का इसलिए मैंने लिया क्योंकि एपीएमसी जो है वहाँ पे इसने हटाया नहीं है, उसने साथ साथ में प्राइवेट मार्केट भी लेके आई। प्राइवेट मार्केट मतलब जैसे रिलायंस फ्रेश का एक एग्जांपल ले लीजिए, मतलब एपीएमसी भी है, जिसका मन है वो एपीएमसी में जाके अपना खरीदे बेचे सामान, और जिसका मन है वो प्राइवेट मार्केट में रिलायंस फ्रेश, मैंने एग्जाम्पल लिया है क्योंकि वेल नोन कंपनी हमारे कंट्री की, तो लोग जानते हैं रिलायंस फ्रेश है, ठीक है। अब एपीएमसी में भी किसान चाहे तो जाके बेच सकता है, रिलायंस फ्रेश में भी जाके बेच सकता है। तीसरा भी आया डायरेक्ट मार्केट जो भी है, ये डायरेक्ट मार्केट, यहाँ पे ये कहना है इनका डायरेक्ट मार्केट से कि जैसे ये एपीएमसी में जाएगा चाहे वो प्राइवेट मार्केट में जाएगा। अब कोई कंपनी बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिए तो डायरेक्ट मार्केट से भी वो ये चीज़ें ले सकती है, खरीद सकती है।
इसके बावजूद महाराष्ट्र में ये करंट सिनेरियो में चल रहा है, जहाँ पे एपीएमसी भी है, प्राइवेट मार्केट भी है, डायरेक्ट मार्केट भी है, ये जो है ये ऑलरेडी चल रहा है, ठीक है, जिसकी बात इस एक्ट में कही जा रही है, ठीक है, फिर भी विरोध कर रहे हैं। और इसका जो एग्जाम्पल है बहुत अच्छा, महाराष्ट्र गवर्नमेंट वगैरह आप लेंगे देखेंगे तो ये जो अधिनियम आए हैं इनको आप नेगेटिव नहीं कहेंगे। अब देखिए होने के बावजूद एपीएमसी में क्या हुआ है, फिर भी लोगों का ट्रस्ट एपीएमसी में ज़्यादा है, अड़तालीस हज़ार करोड़ का ऑलमोस्ट ये मैंने डेटा लिया है, जो ट्रांजैक्शन यहाँ पे मतलब इतने का फायदा हुआ है इतना। और प्राइवेट और डायरेक्ट मार्केट का अगर आप ले लेंगे तो ये लगभग ग्यारह हज़ार करोड़ के आसपास काम हुआ है। मतलब एपीएमसी मार्केट अभी भी अच्छा खासा काम कर रही है। हालांकि जो अप, ये अधिनियम है कृषि अधिनियम के तहत, इसमें क्या है कुछ कुछ सुधार की ज़रूरत है, क्योंकि जैसे बोला जा रहा है कि प्राइवेट इंडस्ट्रीज जो भी प्राइवेट चीज़ें वेयर हाउसेस, कोल्ड स्टोरेज या अलग कंपनीज कोई आके इसमें इन्वॉल्व होती है तो उनसे टैक्स नहीं लिया जाएगा। लेकिन एपीएमसी में क्या है, एपीएमसी में हम टैक्सेस दे रहे हैं अलग अलग तरीके से, किसान आके टैक्सेस दे रहा है, क्या कर रहा है वो अलग तरीके का शुल्क देगा, उसमें अढ़े अढ़ैती कुछ कहते हैं हरियाणा में, या बिचौलिए जो हैं आप एजेंट ले लीजिए, उनके कुछ कमीशन होते हैं, लगभग ढाई परसेंट के आसपास उनके कमीशन होते हैं, ठीक है, तीन परसेंट के आसपास आप चले जाइए उसके अंदर वो जो है ट्रांसपोर्टेशन दे रही है जो है किसानों को देना होता है, फिर तीन परसेंट के आसपास चले जाइए शुल्क कुछ देने होते हैं रूरल डेवलपमेंट के हैं तीन प्रकार है ना, अलग अलग तरीके के शुल्क हैं, मतलब कुछ मिला के तीन तीन छः, इसको भी तीन के आसपास ले लीजिए तो नौ परसेंट, मतलब अगर किसान दो हज़ार का कुछ बेच रहा है तो उसमें नौ परसेंट अगर आप निकाल के उसको वो घटाएगा तो उसको जो भी जितने में बेच रहा है मिनिमम सपोर्ट प्राइस या कुछ भी, उसमें से उसको वो कम ही होगा, जो आज का सिनेरियो है एपीएमसी। तो क्योंकि एपीएमसी में शुल्क लग रहा है, जो प्राइवेट जहाँ जो भी चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं वो कुछ भी हो सकती हैं, रिलायंस फ्रेश हो सकता है, कोई वेयर हाउस हो सकता है, कोई कोल्ड स्टोरेज हो सकता है, कोई भी गेट फॉर्मिंग हो सकता, को, कोई भी गेट मतलब हाउस हो सकता है जहाँ पे किसान जाके बेच खरीद रहा है तो वहाँ पे टैक्स नहीं लग रहा है। प्राइवेट इंडस्ट्री इन्वॉल्व है, जाहिर सी बात है फैसिलिटी भी ए वन क्लास की होगी, वो आप देख सकते हैं। तो ऐसा देखने में आ रहा है कि एपीएमसी धीरे धीरे, क्योंकि टैक्स देना पड़ रहा है, नहीं देना पड़ रहा है, तो ये जो बराबर का मामला नहीं हो रहा है। अगर आप शुल्क हटा रहे हैं तो आपको कहीं ना कहीं कुछ सेटलमेंट ऐसा करना होगा राज्य सरकारों को कि एपीएमसी से भी हटे, या तो अगर टैक्स लग रहे हैं तो एपीएमसी पे लग रहे हैं तो इन मार्केट्स पे भी लगने चाहिए जो अलग से इसमें आ रही है मार्केट में। तो ये नुकसान वाली बात, इसीलिए लोगों को डर सता रहा है कि कहीं एपीएमसी चला ना जाए, ठीक है। एपीएमसी जाने की बात क्यों है, जाहिर सी बात है उसमें ओलिगोपॉली हो रही है, ओलिगोपॉली हो रही है, उसमें कुछ लोग सर्टेन बिचौलिए हैं, सर्टेन एजेंट हैं जो कि चीज़ों को वहाँ पे बेच खरीद का मार्केट का अड्डा बना लिए हैं। मतलब उसमें नया आदमी जो एंट्री नहीं कर पा रहा है, कंपटीशन की कमी आ रही है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो एपीएमसी में अब गड़बड़ हो रही हैं। हालांकि शुरू में फ़ायदा पहुंचा है, ये इस चीज़ से इनकार नहीं किया जा सकता। जो अवेयर किसान थे एमएसपी से भी फ़ायदा हुआ है उनको। पंजाब हरियाणा के, का एग्जाम्पल, मतलब ग्रीन रिवोल्यूशन से लेके एमएसपी से लेके एपीएमसी तक सब फायदे में ही रहे हैं कंपैरेटिवली। आज हम खाद्यान्न में अच्छी कंडीशन में हैं तो हम यही कहेंगे, ठीक है, कि पहले से इसमें हमको फायदे हुए हैं एपीएम इन सब चीज़ों से। लेकिन चेंज नियम है, जैसे कुछ ना कुछ तो हालत है कि एपीएमसी आई, एपीएमसी इसलिए आई क्योंकि साहूकारों से किसान परेशान था, तो साहूकारों से क्या हुआ कि उनको कहीं ना कहीं काफ़ी हद तक काफ़ी हद तक एपीएमसी से छुटकारा हुआ। पूरी तरीके से नहीं कह सकते, बड़े किसानों को आप कह सकते हैं, छोटे किसान आज भी वो एपीएमसी में नहीं जाता है, पीछे से ही कोई ना कोई उसको खरीद बनिया है, कोई किसी के हाथ वो बेच के छुटकारा ले लेता है। वो तो क्या बताएं कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस का भी बहुत किसानों को पता नहीं होता है, farmer's bill का तो जाने दीजिए, एपीएमसी मंडी का भी उनको पता नहीं होता, क्योंकि उनकी एक बीघे ज़मीन है, है कि नहीं, या कहीं भी पटाओं पे, वो पटाओं का मतलब जो, जो हमारे यहाँ ऐसा बोलते हैं, जो ज़मीन है वो उन्होंने ले लिया कि भैया जो लैंडलॉर्ड है उसको हम इतना पैसा देंगे, फिर खेती करेंगे, जो फ़ायदा होगा मेरे को, मतलब इस तरीके से खेती कर रहे हैं। बहुत छोटे छोटे किसान हैं जिनको कोई मतलब एपीएमसी मिनिमम सपोर्ट प्राइस का कोई लाभ नहीं है। जो ज़्यादा लाभ मिल रहा है वो किसको मिल रहा है? पंजाब और हरियाणा को किसान, किसानों को मिल रहा है। ज़्यादा जो इनका राजस्व मिल रहा है वो भी पंजाब और हरियाणा के, क्योंकि कृषि राज्य सूची का विषय है, तो इसके जो टैक्स इन्वॉल्वमेंट है वो टैक्स जो मिल रहा है वो राज्य सरकार को मिल रहा है, इसीलिए पंजाब हरियाणा में ज़्यादा विरोध हो रहा है। सिर्फ किसान ही नहीं, व्यापारी भी इसका विरोध कर रहे हैं। अब रातों रात आप बोल रहे हैं कि आप एपीएमसी खत्म कर देंगे, कैसे ख़त्म कर देंगे? रातों रात आप ये नहीं कर सकते हैं, ये तो सही बात है क्योंकि उसमें काम करने वाले लोग हैं। तो इस चीज़ का धीरे धीरे सेटलमेंट ही कुछ बन सकता है। इकट्ठे आप अचानक से बोलेंगे तो वो तो डर ही जाएंगे ना। और एपीएमसी को जो किसानों को इसमें सबसे बड़ा क्या है कि उनको सिक्योरिटी मिलती है। सिक्योरिटी किस तरीके से मिलती है? सेम बात यहाँ पे कॉन्ट्राडिक्टरी बात है। कॉन्ट्राडिक्टरी इसलिए क्योंकि जो घुसपैठिए हैं एपीएमसी में या बिचौलिए हैं वो वेल नोन है, उनमें भागने का जो किसानों के अंदर डर होता है कि पैसा ले, सामान हमारा ले लिया, पैसा दिए बगैर भाग गया, होता है कि नहीं, वो चीज़ का डर किसान में नहीं है। क्यों? क्योंकि वहीं के रसूखदार लोग हैं जिनके काश्तकार हैं, भागेंगे नहीं अपनी ज़मीन छोड़ के, ठीक है, उनकी पॉलिटिकल पहचान भी अच्छी खासी है, तो उनको ये तो डर है, डर ही नहीं है कि हमारा लेके भा, भाग जाएंगे। उनका ये है कि देंगे, कुछ दिन बाद देंगे, लेकिन हमारा पैसा हमको मिल जाएगा। तो ये सिक्योरिटी भी एपीएमसी से किसानों की जुड़ी हुई है, भरोसा जुड़ा हुआ है। अब इसी के पीछे क्योंकि रसूखदार लोग हैं तो नए लोगों की एंट्री नहीं हो रही है, तो एक ओलिगोपॉली बन गई है, जो कि चीज़ गलत है, कंपटीशन के लिए गलत है। तो इसीलिए अब इसके बाद नए कृषि सुधार अधिनियम की ज़रूरत पड़ रही है। मतलब एपीएमसी की ज़रूरत इसलिए पड़ी क्योंकि साहूकारों से छुटकारा दिलाना था। अब एपीएमसी के बाद कृषि सुधार की अधिनियम क्यों क्यों ज़रूरत है? क्योंकि अब हमको ओलिगोपॉली से छुटकारा दिलाना है।
मतलब कुछ कुछ चीज़ें हैं जो हैं तो हैं, बात करी जाएगी उस पर। तो आप ये देख सकते हैं कि ये कुछ सेटलमेंट अगर ऐसे कर दिए जाए, कुछ कुछ चेंजेस जो टैक्स वाली बात की जा रही है, आप या तो एपीएमसी में लगा रहे हैं तो बाकी वेयर हाउसेस में भी उतना ही लगाइए, जो इंटर स्टेट या इंटर स्टेट में मैंने बताया कि टैक्स नहीं लग रहा है तो टैक्स या तो लगाइए या तो दोनों पे हटाइए, है कि नहीं, बराबर के उस पर खड़ा करिए, नहीं एपीएमसी धीरे धीरे हट जाएगी, जाहिर सी बात है, तो कहीं नहीं जा रही है लेकिन खतरा है, इसीलिए लोग विरोध कर रहे हैं, क्योंकि लोगों का भरोसा एपीएमसी में ज्यादा है। मतलब जिन लोगों को उससे फायदा है वही लोग विरोध कर रहे हैं। जो बेचारे छोटे मोटे किसान हैं उड़ीसा के, उत्तर प्रदेश के, के वो जाएंगे नहीं, झारखंड के, वो तो उनके पास इतने दिन से वो रहेंगे। अब बताइए चार महीने से आंदोलन हो रहा है, उनके पास पैसा ही नहीं है तो ट्रैक्टर, आप अपने गांव में अगर आप यूपी के हैं तो, क्योंकि हम हम हैं यूपी के हूँ तो एग्जाम्पल ले लूँ, अगर आप अपने गाँव में देखेंगे तो मुश्किल से चार लोगों के पास, मुट्ठी भर लोग हैं जिनके पास ट्रैक्टर होगा, वरना ट्रैक्टर के बारे में सोचे के सोचेगा ही नहीं कि, और चार महीने जाके रहने के लिए कितना खर्चा लगेगा वो नहीं सोच सकता। लेकिन पंजाब हरियाणा किसान छोड़ सकते हैं, मतलब सोच सकते हैं, दिल्ली में है, आसपास है, वो अपना बुआई वुआई करके आ गए, आराम से बैठे हैं, पिज्ज़ा बर्गर खा रहे हैं, तो उनके लिए वो कर सकते हैं, उनके पास अपने ट्रैक्टर है। छोटे मोटे किसानों के पास ये थोड़ी है, उनको एपीएमसी से फायदा नहीं है, उनको एमएसपी की चिड़िया से भी कोई मतलब नहीं, उनको सीधा सा मतलब इतना है, बनिया आके उनको बता जाता है कि अरे तुम यहाँ जाओगे, सरकारी खरीद में जाओगे, एफसीआई जाओगे, हेन तेन प्रकार हमको बेचो इतने में, झंझट फुट छुटकारा लो। किसान को लगता है हाँ हाँ सही है, भोला होता है वो दे देता है, ठीक है। तो जो जिनको फायदा वही विरोध कर रहे हैं अल्टीमेटली, आप ये मान के चलिए। अब आके जाइए रेगुलेशन ऑफ फूड आइटम, ये वही ये बात मैंने आपको पहले बताई है, फिर से रिपीट कर दे रहे हैं कि जो एसेंशियल कमोडिटी एक्ट की बात कर रहे हैं, जिसके जिसको बोला जा रहा है कि अगर एसेंशियल कमोडिटी एक्ट में ये जो संशोधन होता है तो क्या है कि जो भंडारण की सीमा निश्चित की गई थी कि इतनी के बाद अगर आप भंडारण करते हैं तो आप क्रिमिनल कहलाएंगे और फिर आपके ऊपर क्या है केस चल सकता है, आपको मतलब जो भी हर्जाना है वो देना पड़ सकता है, वो नहीं देना पड़ेगा। अब भंडारण आप कर सकते हैं, ठीक है। कब नहीं कर सकते हैं उसकी शर्तें रखी गई हैं। क्या? युद्ध, अकाल, असाधारण कीमत वृद्धि, गंभीर प्रकृति की प्राकृतिक आपदा, मतलब अगर युद्ध चल रहा है तो नहीं कर सकते, कोई अकाल है तो नहीं कर सकते हैं, असाधारण कीमत वृद्धि हो गई है, इसमें भी टाइप है, कैसे है, जैसे कि अगर फल फूल है, फल फूल की वृद्धि हुई है तो अगर सौ परसेंट जितना रेट है उससे ज़्यादा वृद्धि हो गई है तो जो है उसकी जो है स्टोरेज नहीं कराई जा सकती है। और खाद्यान्न का कोई चीज़ है तो पचास परसेंट वृद्धि के बाद जो है वो नहीं कर सकते आप। गंभीर प्रकृति की प्राकृतिक आपदा कोई आई हुई है तो भी आपने मतलब बाढ़ आ गया, सूखा आ गया, तो भी आप भंडारण नहीं कर सकते हैं। ये इसका एक्सेप्शन है इस एक्ट में, जो मतलब एसेंशियल कमोडिटी एक्ट के संशोधन की बात की जा रही है। साफ साफ शब्दों में ये जान लीजिए, जैसे कि अभी क्या है, एक निश्चित सीमा तय है भंडारण की, कि ये चीज़ें ज़रूरी चीज़ें हैं जिनका भंडारण आप नहीं कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये एक्ट आ जाएगा तो भंडारण हर कोई कर सकेगा। बस ये ये सिचुएशन है, युद्ध, अकाल, असाधारण कीमत वृद्धि, गंभीर प्रकृति की प्राकृतिक आपदा, ये ये सिचुएशन आएगी तो नहीं कर सकता। इसमें भी आगे एक लेयर है, कहा जा रहा है कि वो लोग कर सकते हैं। कौन? जैसे फॉर एन एग्जाम्पल अमूल की कंपनी है, उसका क्या है कि वो दूध से दही बना रही है। अब उसको दही बनाने के लिए एक हज़ार लीटर की दूध की ज़रूरत है, उसके पास वो वेयर हाउसेस भी हैं जो एक हज़ार लीटर दूध की कैपेसिटी रखते हैं, तो वो लोग इन कंडीशन में भी जो है वो व्यापार कर सकते हैं, ताकि इससे व्यापारियों को या कोई नई वेंचर है उनको कोई दिक्कत ना हो, तो वो कर सकते हैं उतनी क्वांटिटी में। अगर एक हज़ार लीटर का कंटेनर है वो कर सकते हैं उनको, क्योंकि उस उतने दूध से दही बनाना है, लेकिन उससे ज़्यादा वो भी नहीं कर सकते, वरना वो वो भी क्रिमिनल लेयर के अंतर्गत आएंगे। अब अब क्योंकि वेल नोन फैक्ट है इस पूरे उसमें जिसमें आप बात कर रहे हैं एमएसपी की, मिनिमम जो है मिनिमम सपोर्ट प्राइस, इसके बहुत सारे आ रहे हैं, मिनिमम सेलिंग प्राइस, तो मार्केट सेलिंग प्राइस, ये सब कुछ नहीं है। मिनिमम सपोर्ट प्राइस क्या है? मिनिमम सपोर्ट प्राइस के लिए ये स्टैंड करता है। कहाँ से आया मिनिमम सपोर्ट प्राइस की इसलिए ज़रूरत पड़ी कि शुरू में एक वक्त ऐसा था जब हमारे देश में क्या है कि खाद्यान्न की बहुत कमी थी, हम अमेरिका से चीज़ें ला रहे थे, मैंने आपको शायद पहले भी बताई है बात कि हमारे यहाँ बहुत कमी थी। अब किसानों को प्रोत्साहन देने के लिए कुछ चीज़ों की ज़रूरत थी। 1962 या 63 4 के आसपास की ये बात है, जब लाल बहादुर शास्त्री पीएम थे या उसके बाद फिर इंदिरा गांधी पीएम थे, तो उसी समय ये चेंजेस किए गए थे। चाहे आप ग्रीन रेवोल्यूशन की बात कर लें, चाहे एमएसपी की बात की जा रहे हैं, ये सब चीज़ें किसानों किसानों को जो है प्रोत्साहित करने के लिए किए गए थे, ताकि उनको डर ना हो कि जो हम खेती कर रहे हैं क्या पता कि हमें इतना पैसा ही ना मिले या हमारी जो चीज़ें हैं। उन्होंने ही क्या किया था, बहुत अच्छे अच्छे बीज मंगवाए थे, उसमें टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करने की कोशिश की थी। वो नया प्रयोग उन्हीं लोगों ने किया था ताकि जो है हमारे यहाँ की जो खाद्यान्न की कमी है वो पूरी की जा सके, जो हम चीज़ें खाने की चीज़ें बाहर से मंगा रहे हैं वो ज़रूरत ना पड़े, ऐसी उन लोगों को ज़रूरत महसूस पड़ी। तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस वहीं से आया। ग्रीन रेवोल्यूशन के तहत उन्होंने अच्छी खासी इरिगेशन की व्यवस्था कराई लोगों को, मतलब जो अवेयर किसान थे उनको फ़ायदा मिला। जैसे पंजाब और हरियाणा के किसानों को ज़्यादा इससे फ़ायदा मिला है क्योंकि वो लोग अवेयर थे। जो लोग अवेयर नहीं है वो आज भी इस उनको कृषि आंदोलन उसको लेना देना नहीं है, वो देख रहे हैं कि कुछ हो रहा है। मिनिमम सपोर्ट प्राइस आया। अब यहाँ पे क्यों ये एक मिनिमम सपोर्ट प्राइस ये होता है कि जिसको ये पूर्व निर्धारण होता है मूल्य का, लेकिन ये मिनिमम एक लेयर, मतलब इससे ऊपर खरीद सकते हैं, इससे नीचे नहीं खरीद सकते हैं। लोगों को, जो किसान है उसको पता होना चाहिए कि मुझे अपने जो भी गेहूँ, चावल हमने उगाया है वो इतने से कम में नहीं बिकेगा, एपीएमसी जाएगा इतने में बिकेगा या इससे ज़्यादा में बिकेगा, वहाँ पे जो बोली लगेगी। तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस वहाँ पे किसानों को मदद करता है। उनके दिमाग में ये होता है कि भैया इससे कम में मेरा सामान नहीं बिकेगा, इसमें मेरा सब कुछ आ जाएगा, मेरा हार्डवर्क आ जाएगा, मेरी आ, क्या होगी जो चीज़ें मैंने क्या कहते हैं उसको, जो चीज़ मतलब जाहिर सी बात है बीज फर्टिलाइजेशन का जो, जो दा, दाम है, जो भी लैंड का उसने इस्तेमाल किया है, सब कुछ का खर्चा निकल आएगा। तो वो सब जोड़ के एमएसपी जो डिज़ाइन की जाती है। एमएसपी डिज़ाइन करने का बेस क्या होता है मिनिमम सपोर्ट प्राइस का, आगे आके हम देखते हैं एमएसपी डिज़ाइन करने का जो बेस होता है वो तीन लेयर में जाता है। इसको हम नाम दे देते हैं F one, F one plus F two और F one plus F two plus F three. अभी जो सिनेरियो जो अभी एमएसपी सरकार दे रही है वो इस पे दे रही है F one plus F two. कैसे? एफ वन ये जो पहली लेयर है उसमें ये है कि किसान जितने पैसे मतलब जितने में वो फसल उगाया हुआ हुआ होता है वो खर्चा एफ वन की श्रेणी में आता है, मतलब बीज का दाम, खाद का दाम, मतलब ये सारी चीजें इसमें इंक्लूडेड होती है एफ वन में। एफ टू में सिर्फ दाम से थोड़ी होता है कि बीज, खाद और सिंचाई का दाम थोड़ी होता है, उसमें उसकी मेहनत होती है, उसकी पूरी फैमिली की मेहनत होती है। दूसरी श्रेणी जो है एफ वन एफ टू में आ जाती है, मतलब उसमें मेहनत का भी पैसा इंक्लूड होता है, जितनी वो फसल उगाने में जो जो चीज़ों का पैसा आया है, मतलब मेहनत और पैसा दोनों मिला के जो फसल उगाने में, ये दूसरी लेयर में है। अभी की एमएसपी इसी लेयर पे डिजाइन हो रही है। तीसरी बात कही जा रही है लेकिन वो सुन के सरकार जो है वो कांप जाती है। क्यों? तीसरी लेयर में क्या है, तीसरे में क्या होगा, जितना फसल उगाने में पैसा लगा है प्लस मेहनत जो उनके परिवार और किसान की लगी है। तीसरा, अब यहाँ पे लैंड जो है इस्तेमाल कर रहा है, ये टर्म जो है एडवांस यहाँ पे आ जाता है क्योंकि जाहिर सी बात है किसान खेती नहीं करता तो कुछ और करता है कि नहीं। तीन लाख रुपए इसमें इसने लगाए हैं तो क्या पता वो बैंक में डाल देता, ब्याज मिलता है कि नहीं, मेहनत भी नहीं करनी पड़ती। तो इस लेयर में क्या है कि वो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी शामिल की जाती है जो इसके अलावा और कुछ और करता तो उसको होता। तो ये कुल मिला के जो है डेढ़ गुना दो गुना के आसपास पहुंचेगा, मतलब जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस। तो सरकार को तो अभी ही ये सेकंड लेयर देने में, मतलब मेहनत और जितना पैसा लगा उसका दाम देने में उसके हाथ पैर फूल रहे हैं, है कि नहीं, उसको घाटा लग रहा है। तो तीसरी लेयर तक पहुंचने पहुंचने में तो पता नहीं क्या हो जाएगा। तो जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है, मेहनत और जितना पैसा उस खेती को उगाने में लगा हुआ है, जो भी चीज़ें उगाई हैं उसने, चाहे गेहूं है चावल है, तो वो दोनों चीज़ें इन्वॉल्व करके मिनिमम सपोर्ट प्राइस पहले से ही डिसाइड होता है कि पर क्विंटल जो है 1860 में जाएगा धान या 1960 में जाएगा गेहूं, मतलब ये पहले से डिसाइड होता है, किसान को पता होता है कि मुझे कम से कम इतना पैसा पर क्विंटल के हिसाब से मिलेगा। हालांकि वो बात और है कि इसका जो पूरा फायदा है वो पंजाब हरियाणा किसान ले जाते हैं, या यूपी बिहार, यूपी की अगर बात करें तो बड़े किसान ले जाते हैं, मतलब छोटे मोटे किसान तक तो ये बात ही नहीं होती। क्यों? क्योंकि वहाँ पे इतने टेंट्रम्स हैं, है कि नहीं? एफसीआई कहा तो ये भी जाता जैसे गेहूँ चावल को क्या है एसेंशियल कमोडिटी एक्ट में तो बहुत सारे सामान है, तिलहन भी है, लेकिन गेहूँ चावल को एक खास वरीयता है कि अगर गेहूँ चावल आपका कोई नहीं खरीदता है एपीएमसी मंडी में तो एफसीआई खरीद लेगा। असल में खरीदता खरीदता वरीदता है नहीं, बैक डोर से वो उसमें भी बिचौलियों को ही फायदा होता है, ये सब जानते हैं, तो कहने में मुझे कोई हिचक नहीं है इसमें। अब ये नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट मैंने इसलिए डाल दिया क्योंकि ये भी कहीं ना कहीं इसके तहत भी गवर्नमेंट पे बहुत बड़ा बोझ पड़ रहा है। ये basically national food security act जो है मनमोहन सरकार का जाते जाते कुछ ना कुछ अच्छा काम गवर्नमेंट करके जाती है, तो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट भी जो है वो लाया गया, जिससे अस्सी हजार करोड़ लोगों को क्या है फूड सिक्योरिटी प्रोवाइड करने की बात कही जा, जाती है। ये नया है, इसी के तहत जो हम मिड डे मील देखते हैं, हैं ये सारी चीज़ें हैं। तो आप ये नहीं कह सकते कि पूरी तरीके से जो जैसे एमएसपी जो है ये पूरी तरीके से लोगों को ही फ़ायदा, किसानों को फ़ायदा है, गवर्नमेंट को कोई फ़ायदा ही नहीं है। गवर्नमेंट को इस तरीके से फ़ायदा है क्योंकि जब अस्सी हज़ार करोड़ लोगों की जो है वो फूड सिक्योरिटी वो अपने हाथ में ले रहे हैं गवर्नमेंट, तो जाहिर सी बात है उनको उतना गेहूं चावल दाने की तो ज़रूरत पड़ेगी, है कि नहीं? तो वो भी वो खरीद रहे हैं, उनको वो मिल रही है वो सारी चीज़ें। तो जब फूड सिक्योरिटी ये ये भी पूरी तरीके से जैसे एमएसपी जो है मिनिमम सपोर्ट प्राइस गवर्नमेंट में भारी है, वैसे नेशनल फूड सिक्योरिटी भी है, लेकिन क्योंकि उनकी जिम्मेदारी में शामिल है तो ये सारी चीज़ें हो रही हैं। लेकिन आप इकोनॉमिकली देखेंगे तो इसमें गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं हो रहा है, लॉस ही होता है। लेकिन क्योंकि इनकी जिम्मेदारी का हिस्सा है लोगों को न्यूट्रिशन पहुंचाना, तो जाहिर सी बात है मिड डे मील और जो भी गर्भवती महिलाएं हैं उनकी न्यूट्रिशन का ख्याल रखना, ये सब इसके अंतर्गत आता है। तो लगभग अस्सी हज़ार लोगों के फूड सिक्योरिटी का ख्याल जो है वो गवर्नमेंट को रखना होता है। जैसे एक चीज़ और मैंने कही थी कि शुरू में कि पहले हमारे यहाँ लोग भूखमरी से मरते हैं, आपके दिमाग में सवाल आएगा आज नहीं मर रहे हैं, मर रहे हैं। देखिए आज जो है खाद्यान्न उपजाने की वजह से नहीं लोग भूखमरी से मर रहे हैं, डिस्ट्रीब्यूशन में दिक्कत है, डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हो रहा है। एफसीआई में अनाज सड़ जा रहा है लाखों करोड़ों क्विंटल, क्यों? क्योंकि वहाँ पे अच्छे वेयर हाउसेस नहीं है, सड़ जा रहे हैं अनाज, ठीक है। तो जो दिक्कत आ रही है वो डिस्ट्रीब्यूशन में आ रही है, इस वजह से लोग भले भुखमरी से मर रहे हैं। उपजाने के हिसाब से बहुत ज़्यादा अच्छे खासी क्वांटिटी में गेहूं चावल जैसी चीज़ें उपजाई गई हैं। जैसे हालांकि इस बात से इनकार नहीं कर सकते कि पंजाब और हरियाणा का इसमें खास योगदान है, आज उन्हीं की वजह से देश इस हालत में है कि देश का कोई व्यक्ति भूख भूखा उपजाऊ खाद्यान्नों की वजह से नहीं सो रहा है। अगर वो सो रहा है तो डिस्ट्रीब्यूशन की वजह से सो रहा है, तो वो चीज़ उन्होंने करी है। अब इसका अप्रोप्रिएट सोल्यूशन क्या है, क्या निकल सकता है? जुडिशरी का प्रॉपर रजिस्ट्रेशन, प्रॉपर रजिस्ट्रेशन की बात यहाँ पे इसलिए कही जा रही है, क्यों? क्योंकि जब ये अधिनियम जो आया हुआ है तीनों, इसमें कहीं पर भी इन्होंने क्या किया, कोई भी इंसान जिसके पास पैन कार्ड है, सिर्फ अकेला पैन कार्ड है, वो आके खरीद सकता है। अब यहीं पे देख लीजिए कि एपीएमसी से जो सिक्योरिटी सबसे बड़ी लोगों को क्या मैंने बताई थी, वो ये रही थी कि लोगों को वो जानते हैं कि मेरा पैसा जाएगा नहीं। पैन कार्ड अगर आप देखें तो तीन चार भी लोग बनवा लेते हैं। पैन कार्ड के बेसिस पे आके अगर कोई खरीदारी करके जा रहा है तो क्या पता कि वो लेके भाग जाए सामान भी और किसान को पैसा भी ना मिले। तो ये चीज़ जो है वो गलत है। तो प्रॉपर रजिस्ट्रेशन होना चाहिए कि जो भी व्यापारी उसमें आते हैं उसमें पैन कार्ड, आधार कार्ड और कुछ कॉशन मनी भी उसमें शामिल होनी चाहिए। जो ये जो ये अभी मैं बात कर रही हूँ, ये ड्रॉबैक जो है इसमें, इस अधिनियम में, मुझे लगता है कि प्रॉपर रजिस्ट्रेशन होनी चाहिए, जिसकी ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए। कुछ जो भी व्यापारी वहाँ पे हैं, जैसे जो भी इस किसानों की चीज़ों को खरीद रहे हैं, उनके, उनको प्रॉपर कॉशन मनी जमा करें, ठीक है। और कॉशन जमी के अलावा ऐसा नहीं कि उन्होंने कॉशन, कॉशन मनी एक लाख रुपए जमा कर दी और फिर वो दो करोड़ का जो है वो खरीदारी कर ले रहे हैं किसानों से, नहीं, उनको वो चेकआउट करें कि कितने किसानों से वो खरीदारी कर सकते हैं अपने कॉशन मनी के अकॉर्डिंग। ये सब लेयर उसमें डालनी चाहिए। जुडिशरी का क्या है, एक, मैंने बताया था एक बीच का हिस्सा कि ट्राइब्यूनल पाथ डिसाइड होना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं है कि जो अभी प्रावधान है कि एसडीएम सुलह करे, करेगा, एसडीएम भी नहीं कर पाया तो डीएम करेगा, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट मतलब कलेक्टर करेगा, चाहे तो ये अपने अधिकार एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को दे सकता है। तो क्या है कि इनके ऊपर उतना भरोसा है नहीं। उसका रीज़न ये है कि इनके ऊपर जो पूरा लगभग आधिपत्य आप कह सकते हैं कि गवर्नमेंट का होता ही होता है एडमिनिस्ट्रेशन पे, तो इन पे भरोसा नहीं कर सकते। और बहुत संभावना है कि पैसे के लालच या किसी भी लालच में ये प्राइवेट कंपनीज के भी इन्फ्लुएंस में आ सकते हैं, बिल्कुल संभावना है। तो लोगों को ये लगता है, क्यों नहीं लगे, क्योंकि वो जैसे देश के जब आज़ाद हुआ, आज के समय में अगर डेवलपमेंट की बात करेंगे तो अगर डेवलपमेंट प्रभावित है तो उसमें अकेले नेता थोड़े जिम्मेदार है, एडमिनिस्ट्रेशन भी बराबर का हिस्सेदार है। मतलब दोनों की मिली भगत से ये जो है चोर चोर मौसेरा भाई वाला हालत है, ये सब जानते हैं, ये सच्चाई है। अकेले नेता ने नहीं किया है, अकेले एडमिनिस्ट्रेशन ने नहीं किया, दोनों साथ में मिल के किया है, मतलब मिली भगत से काम हुआ है। तो इनके ऊपर नहीं है, क्योंकि राज्य सरकार का क्या है कि बहुत ज़्यादा इनके ऊपर प्रभाव है, जबकि जुडिशरी में बहुत कम आप देखेंगे, वरना जुडिशरी इनसे काफ़ी हद तक फ्री है। तो जुडिशरी को भी इसमें एक ट्राइब्यूनल पाथ देना चाहिए जिसमें सबको शामिल करना चाहिए, चाहे वो कोई कंपनी अगर इन्वॉल्व हो रही है उसके लोग हों, किसान के लोग हों, प्लस जुडिशरी के भी कुछ मेंबर हों जो सही गलत बता सकें। ऐसा नहीं कि आपस में मिलकर कुछ भी कर लो, है कि नहीं। तो ये दो चीज़ें जो है ड्रॉबैक मैंने बताई है, ठीक है। एक तीसरा बताया था मैंने कि अगर आप टैक्सेस नहीं लेने की बात कर रहे हैं तो राज्य सरकार को कुछ ऐसा करना चाहिए कि एपीएमसी के जो मतलब टैक्स लिए जा रहे हैं, मतलब कुछ ऐसा करना चाहिए कि दोनों में बराबर का अधिकार हो। ऐसा नहीं है कि एक से टैक्स आप ले रहे हो या किसी तरीके से टैक्स वो दे रहा है और बाकी जो दूसरे हैं उनको टैक्स फ्री कर दिया है आपने, तो ये कुछ अच्छा सा जो मसला नहीं है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो प्रॉपर है। एमएसपी जिसके बारे में सबसे ज़्यादा डर है लोगों को, मिनिमम सपोर्ट प्राइस ये बाद में हटाएंगे। इन्होंने इस अधिनियम में कहीं भी लिखा नहीं है, दिक्कत यही है कि लिखा नहीं है। किसान कह रहा है कि बाद में ये हटा सकते हैं, ये कह रहे हैं हम हटाएंगे नहीं, और किसान कह रहा है कि उसमें आप मेंशन करो कि हम हटाएंगे नहीं, ये अधिनियम में डालो, लेकिन नहीं, अभी भी एमएसपी का जो काम है वो नोटिफिकेशन पे ही चल रहा है, तो आप नोटिफिकेशन जारी करो कि भैया एमएसपी नहीं हटेगा, क्योंकि अभी देख के यही सिनेरियो लग रहा है कि एमएसपी से पल्ला झाड़ना चाहती है गवर्नमेंट, ये देखने में लग रहा है, लिखा कहीं नहीं है, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं प्रिजम्पशन पे ये बातें चल रही हैं, तो ये ड्रॉबैक है जो सही करना चाहिए, तो ये बिल जो है वो सही हो जाएगा। अब हम बात करेंगे किसकी, 26 जनवरी की जो घटना हुई थी। क्यों बात करेंगे, किस लिए बात करेंगे? जैसे कि rakesh tikait का रोल इसी farmer's bill से निकल के आ रहा है। मैंने आपको पहले भी बताया, बिल में है जो है, ऐसा नहीं है कि अगर आप मेरी पर्सनल राय लेना चाहें तो जैसे ये पूरी बिल है तो उसमें कुछ चीज़ें बहुत अच्छी हैं, चेंज की रिक्वायरमेंट है, मतलब जैसे ग्रीन रेवोल्यूशन आया, ज़रूरत के तहत हुआ, फ़ायदा हुआ। किसी चीज़ में आप हंड्रेड परसेंट अचीव का एक, जैसे केमिस्ट्री का एक टर्म होता है आइडियल गैस, कहते हैं कि वो होती नहीं है, वो मान के चलते हैं, मतलब आइडियल जैसी कोई चीज़ होती नहीं टर्म, हम उसको सिर्फ अचीव करने की कोशिश कर सकते हैं, तो हंड्रेड परसेंट बेनिफिट किसी चीज़ से नहीं होता, हम धीरे धीरे सुधार की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है, ऐसा मान के चलते हैं कि कंप्लीट सुधार की तरफ आगे बढ़ेंगे, यही मान के चला जाता है। तो अगर आप एमएसपी की बात करें, ग्रीन रेवोल्यूशन से करें, एपीएमसी की बात करें, तो सबसे फायदे हुए हैं कहीं ना कहीं, ठीक है, उस चीज़ से इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन टाइम के साथ चेंजेस रिक्वायर्ड होते हैं। जब चेंजेस रिक्वायर्ड होते हैं तो एपीएमसी में भी रिक्वायर्ड हैं, आप उसको मानिए। कुछ चीज़ें गलत हैं जो गलत दिख रही हैं गवर्नमेंट का, हालांकि उसमें कहना कुछ और है, हर जगह पे वो अपनी सफाई लेके आई है, लेकिन दो तीन जगह हैं जहाँ पे दिक्कत है, उसमें सुधार डाल देनी चाहिए। जैसे एमएसपी का किसानों को डर है कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस नहीं रहेगा, तो वो डर हटाना चाहिए, उसमें मतलब बोलना चाहिए, नोटिफिकेशन जारी करनी चाहिए भैया कि एमएसपी नहीं जाएगा। एपीएमसी और जो प्राइवेट मार्केट इसमें बाद में इन्वॉल्व होंगी, कोल्ड स्टोरेज, वेयर हाउस, फलां ढमाक जो भी हैं इन्वॉल्व होंगी, तो दोनों की जो है अधिकार में समानता करनी चाहिए। जो टैक्स फ्री या टैक्स लेने की बात है तो दोनों में बराबर होने चाहिए, मतलब कहीं ना कहीं उनको एक सेम प्लेटफॉर्म पे स्टैंड करवाना चाहिए, उसके बाद आप चीज़ें करिए। जिसको जहाँ जाना होगा, जैसे महाराष्ट्र इसका बेस्ट एग्जाम्पल है, बिहार में भी एपीएमसी हटा है लेकिन वो उतना अच्छा एग्जाम्पल आप नहीं देखेंगे, लेकिन अब महाराष्ट्र बेस्ट एग्जाम्पल है अगर आप इस एक्ट को लागू करने की बात कर रहे हैं तो। तो ये पूरी तरीके से दोनों को एक बराबर प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करिए। जुडिशरी तीसरे स्टेप पे है, लोगों का ट्रस्ट जाहिर सी बात है नहीं होगा एसडीएम डीएम पे कि वो पूरी तरह से ये डिस्प्यूट को सॉल्व कर देंगे। जुडिशरी का इन्वॉल्वमेंट कंपलसरी है। गवर्नमेंट की बात भले वो कह रहा है कि भाई वकील का खर्चा बने बचेगा जो भी है, लेकिन क्या क्या हुआ कि डिस्प्यूट सॉल्व नहीं हुआ तब, तो उस चीज़ का एक बैक होना चाहिए, क्योंकि जाहिर सी बात है किसान के पास है ही क्या, उसकी अपनी पूंजी क्या है, उसका प्रोडक्ट है, कोई लेके भाग गया तो है कि नहीं। अब पता चले डीएमएस डीएम भी इन्फ्लुएंस में आ गए तब तो मारा कौन जाएगा बेचारा, किसान है कि उसमें अनअवेयर कौन है, किसान। तो ज़्यादा सपोर्ट की जरूरत किसान को है, क्योंकि हमारी इकोनॉमी जो किस पे डिपेंड है, किसान पे। तो जो एक तरीके से स्ट्रॉन्ग फॉर्म पे किसी को खड़ा करना है तो वो किसान को खड़ा करना है, तो इस चीज़ का ख्याल इसमें रखा जाना चाहिए। कुछ चेंजेस के साथ बिल्कुल लागू किया जा सकता है, क्योंकि चेंज जाहिर सी बात है, ई ट्रेडिंग, क्योंकि ई ट्रेडिंग की अगर आप बात करेंगे उसमें एपीएमसी नहीं खड़ा हो पा रहा है। एक पॉजिटिव कंपटीशन में भी एपीएमसी में कुछ दिक्कतें आ गई, ओलिगोपॉली आ गई है, सर्टेन लोग मिलकर व्यापार कर रहे हैं, तो बिचौलियों को कम करें ताकि जो है ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में जो फ़ायदा है वो किसान को पहुँच सके। और बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में जो प्राइस बिचौलियों को जैसे बढ़ जा रही है तो आम नागरिक भी उसमें हार्म हो रहे हैं, गवर्नमेंट को एमएसपी की वजह से घाटा हो रहा है वो अलग हो रहा है कि नहीं। तो ये सारी चीज़ें अगर उस पर ठीक से बात की जाए, पॉजिटिव वे में उसको सुधार किया जाए तो लागू किया जा सकता है। उसका बेस्ट एग्जाम्पल मैं फिर से बोलूँगी महाराष्ट्र है। अब आगे बात करेंगे 26 जनवरी घटना, जैसे हम बात करेंगे rakesh tikait जी की बात कहाँ से आ गई, यहाँ से आ गई कि 26 जनवरी को जो घटना हुई थी वो बहुत ही निंदनीय है, उसको किसी तरीके से अप्रिशिएट नहीं किया जा सकता। देखिए हमारे देश में किसानों के लिए जो सबसे ज़्यादा सॉफ्ट कॉर्नर है वो सबके मन में किसानों के लिए है। हर देश का किसान, जैसे भले उसमें किसानों में जो शुरुआत हुई तो शुरुआत में अगर आप जाएंगे तो जो पानी के टैंक छुड़वा दिए गए पंजाब के किस, वो हरियाणा के किसानों के ऊपर, वो नहीं करना चाहिए था, वो भी अच्छी बात नहीं। जब शुरू में जाएंगे आप थोड़ा रिकॉल करेंगे, फिर शुरू में किसान क्या कर रहे थे बेचारे, दिल्ली तक आ रहे थे, दिल्ली तक आना चाहिए भाई, आएंगे, दिल्ली सबकी है, एक आदमी की थोड़ी है, ऐसा थोड़ी है, तो वो आ सकते हैं, विरोध करने के लिए आ रहे थे, आना चाहिए। तो पानी की टैंक छुड़वाने की कोई ज़रूरत नहीं थी। जो पेंडेमिक का बहाना करके, पेंडेमिक का बहाना बहुत वर्थलेस रह गया है, क्योंकि चुनाव प्रचार से लेके हर जगह आपने बिहार इलेक्शन में देखा पेंडेमिक एक्ट का क्या हाल हुआ है। तो भैया जब सब कर रहे हो तो किसानों के साथ आपने ये दुर्व्यवहार क्यों किया, ये बुरी चीज़ आई, आई निकल के, ठीक है। तो वहाँ वो जो एक्ट था उसमें पूरे कंट्री की सिंपैथी किसानों के साथ एक तो थी और दूसरा यहाँ पे भी आ गई। तो अब धीरे धीरे एक सीरीज चल रही है इस बात की, आंदोलन हो रहा है, लोग जाके चार महीने से बैठे हैं, इसमें बहुत सारे फैक्ट इन्वॉल्व होंगे आगे। अब चार महीने से वो वहाँ बैठे हैं, बात यहाँ तक आई कि बर्गर पिज्ज़ा खा रहे हैं। <laughs> एक बात कही जा रही है कि बर्गर पिज्ज़ा क्यों नहीं खा सकता किसान, खा सकता है, बिल्कुल खा सकता है, लेकिन आप अगर अपना दिमाग इस्तेमाल करेंगे तो आप देखेंगे क्या सच में हमारे देश का किसान इतना है प्रभावी कि वो बर्गर पिज्ज़ा अफोर्ड कर सकता है, जाके खा सकता है। खा तो सब सकते हैं, लेकिन क्या सच्चाई है चार महीने से वो अपना काम धंधा छोड़ के, आप खुद सोचिए आपके गांव से कितने किसान गए हैं।
कितने किसान हैं जो चार महीने बिना कुछ किए जो है वो इस तरीके से लविश लाइफस्टाइल में रह सकते हैं। क्या है, मतलब डीजे वीजे बजा के नाच सकते हैं, जैसा हमने देखा वही बात कर रहे हैं, मेरी अपनी बात नहीं है। आप अपना दिमाग इस्तेमाल करिए, नहीं हो सकता है, मुझे नहीं लगता। मेरी, अगर मैं अपने गांव की बात करूं तो मुझे नहीं लगता कोई उस किसान आंदोलन का हिस्सा नहीं है। ज़्यादातर पंजाब और हरियाणा के किसान हैं, और ऐसा नहीं है कि मैं इसका कोई बुरी बात कर रही हूँ, वो होंगे भी, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा राज्य सूची का विषय है Agriculture, जो टैक्स का डायरेक्ट फ़ायदा है वो राज्य सरकार को मिल रहा है, तो उनकी जो है उनको उनकी सरकारों को इस चीज़ का डर लग रहा है कि हमें बहुत बहुत ज़्यादा मात्रा में राजस्व का घाटा उठाना पड़ सकता है, तो वहाँ के किसान इसलिए आंदोलन कर भी रहे हैं। जाहिर सी बात है वहाँ के किसान शामिल हैं, और किस सरकार को भी कहीं ना कहीं तैयार रहना चाहिए था, क्योंकि जाहिर सी बात है उसका एपीएमसी एमएसपी का सबसे ज़्यादा फ़ायदा पंजाब और हरियाणा के किसानों को मिलता है, तो वो विरोध करेंगे। लेकिन वहाँ पे अब बात कही जा रही है जो 26 january घटना हुई, जो किसानों की सिंपथी थी वो कहीं ना कहीं अब दो भागों में डिवाइड हो गई। अब बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि जो 26 january घटना हुई उसके बाद उनकी सिंपथी हट गई, उनको उसमें थर्ड थॉट दिखने लगा। थर्ड थॉट अब कहाँ से आ रहा है? अब जब थर्ड थॉट की आप बात करेंगे तो आ रहा है उसमें बहुत लोग कह रहे हैं कि खालिस्तानी उसमें इन्वॉल्व है। खालिस्तानी कहाँ से आ गए? खालिस्तानी आज़ादी के बाद जब पंजाब आ, मतलब सिख के लोग जो है वो बात कर रहे थे कि पंजाब को अलग राज्य का दर्जा दिया जाए, मतलब खालिस सिखों का, तो वो वहीं से टर्म निकल के आया खालिस्तानी का। तो क्योंकि इसमें ज़्यादा सिख जो है वो फ्रंट फुट पे दिख रहे हैं, तो ये टर्म वहीं से निकल कर आ रहा है कि खालिस्तानी <laughs> जो है क्योंकि इस किसान आंदोलन is not only become the किसान आंदोलन, उसके अंदर बहुत कुछ इन्वॉल्व हो गया। लोग कह रहे हैं खालिस्तानी इन्वॉल्व हो गए हैं, ये सब बातें 26 january की घटना के पहले भी निकल के आ रही थी, खालिस्तानी है, इनका खर्चा कौन उठा रहा है, बर्गर पिज्ज़ा कैसे चल रहा है, ये सारी चीज़ें उसमें दो दो कई थॉट स्कैटर हो रहे हैं, आपने सुना होगा, ठीक है। ये सब बातें चल ही रही थी, तभी जब 26 january की घटना हो गई, फ्लैग वाला जो घटना हुआ, आपने वो वीडियो देखा होगा जिसमें एक लड़का है जो फ्लैग उतार के फेंकता है, वो वीडियो देखने के बाद मुझे भी बहुत गुस्सा आया। मुझे लगा वो क्या करता है कि एक निशान साहिब का झंडा होता है जिसको वो क्या करता है लगाता है, उससे पहले किसी ने उसको तिरंगा दिया होता है उसको फेंक देता है, तो मतलब वो चीज़ तो एकदम हर्ट कर जाती है, बहुत ही गुस्सा आ जाता है कि अरे ये क्या है, क्योंकि उस फ्लैग का लगाना, असल में जो वीडियो दिखाया गया है वो ज़्यादातर ये दिखाया गया है कि उसने क्या किया है, जो मेन हमारा, आप अगर आपने देखा है जगह जहाँ पे तिरंगा, मेन तिरंगा जो है उसको उसने नुकसान नहीं पहुंचा पाया था, एक रॉड के तहत वो गया था जिसमें एक, एक अलग पिलर पे एक झंडा लगा हुआ था, वो लगा था, उसके साथ उसने खालिस्तानी का झंडा लगा दिया। लेकिन उस वीडियो में क्या है कि उसने उससे पहले किसी ने तिरंगा दिया, उसको फेंका, फिर निशान साहिब का एक झंडा लगाया। अब लोग कह रहे हैं कि वो जो झंडा है वो किसान, वो जो खालिस्तानियों के जो लोग हैं उन्होंने लगवाया है और इन लोगों ने लगाया है, ये लोग किसान नहीं हो सकते हैं जो देश के तिरंगे के साथ ऐसा कर सकें। सही बात है भाई। तो ये जो झंडा आप लगा रहे हैं वो क्योंकि किसान आंदोलन में कोई भी झंडा, यहाँ पे हम बात करेंगे ना सिर्फ सिखों का, अगर आप बात कोई भी धार्मिक चिन्ह, चाहे आप सिख की बात कर लें, चाहे आप हिंदुओं की बात कर लें जो भगवे कलर का जय श्री राम करके आता है, या आप मुसलमानों की बात कर लें, हरे रंग का होता है उसमें चांद बना होता है, किसी भी चीज़ की बात कर लें, किसान आंदोलन, किसान हर कोई हो सकता है भाई, किसाई ईसाई हो सकता है, हिंदू हो सकता है, मुस्लिम हो सकता है, तो किसान आंदोलन में ये जो झंडा है, धार्मिक निशान वाला झंडा कहाँ से आया, उसको लाल किले पे फहराने की बात कहाँ से आई? तो ये बात बिल्कुल इनवैलिड है, इसको किसी तरीके से पचाया नहीं जा सकता। तो जो 26 जनवरी की घटना है वो मतलब एक तरीके से आपको उसकी आप निंदा ही करेंगे। अगर आप अपने आप को इस देश का सिटीजन मानते हैं, आपका जो लगाव है इस देश की तरफ है, उस तिरंगे के लिए हर रोज़ हमारे देश के सैनिक जो हैं वो अपनी बलि दे रहे हैं, तो उस तिरंगे को जब आप उठा के फेंक सकते हैं तो फिर आपका सपोर्ट करने के बारे में एक बार सेकेंड थॉट ज़रूर आएगा, भले किसानों के साथ सिंपैथी। अब ये देश का किसान कौन है? देश का किसान वो है दोस्त जो आप अगर किसी किसान के घर चले जाइए तो उसके पास खुद के लिए रोटी हो ना हो, लेकिन वो आपको बहुत प्यार से खाना खिलाएगा। ये मतलब आप देख सकते हैं, किसी के घर भी आप जाइए, गांव में या कहीं पे भी जाइए, अगर वो आपके पास, उसके पास खुद की रोटी नहीं, लेकिन वो आपको देगा, किसान वो है, तो वो अपने देश का झंडा उठा के फेंकेगा। ये आप उम्मीद अपने देश के किसानों से नहीं कर सकते। अब आगे आते हैं घटना पर जो हुई थी, इसके बाद हम rakesh tikait का नाम लेंगे कि उनकी क्या भूमिका आएगी। ये रूट जो है, देखिए दिल्ली जहाँ पे ये घटना हुई, जैसे सेंट्रल दिल्ली में ये जो 26 जनवरी का इवेंट है वो मनाया जा रहा था दोस्तों, ठीक है, सेंट्रल दिल्ली में। जो दिल्ली का पेरिफेरल पाथ है, जो मतलब स्टेट को अलग-अलग तरीके से रूट मार्क दिए गए हैं जो जोड़ते हैं, ठीक है। इसको इस मैप से भी ज़्यादा, बस यहाँ पे आप ये देख लीजिए कि पेरिफेरल माथ है, पाथ है, जिससे ज़रूरी नहीं है कि आप यहाँ से यहाँ आ रहे हैं तो आपको मिडल एरिया का इस्तेमाल करना पड़ेगा, आप किनारे से भी ये रूट हैं जो इस्तेमाल किए जा सकते हैं। इसको आप देखिए यहाँ से ये मार्चिंग जो है मैप जो दिया गया था, मतलब पहले से ये डिसाइड था कि अगर किसान ट्रैक्टर मार्च करेंगे तो कहाँ से करेंगे, मतलब दो तीन पाथ दिए गए थे टोटल। एक ये गाजीपुर बॉर्डर पे दिया गया था, ठीक है, एक हरियाणा की तरफ टिकरी बॉर्डर पे दिया गया था, ये भी हरियाणा की तरफ सिंघू बॉर्डर पे दिया गया था। ये तीन पाथ जो है वो दिए गए थे, जो जहाँ पे रिपब्लिक डे की परेड हो रही थी वहाँ से आप क्लियरली देख लें कि काफ़ी दूर थे। अब इसमें दो नरेशन आ रहे हैं। पहला नरेशन ये आ रहा है कि भैया किसान ये कह रहे हैं कि मैं ये यहाँ से हम यहाँ तक रास्ता भटक के पहुँच गए थे। क्या कह रहे हैं, यहाँ से यहाँ तक ये रास्ता भटक के पहुँच गए थे। चलिए आप रास्ता अगर भटक जाएँगे, सपोज इस थ्योरी की, ये मैं अपने प्रिजम्पशन बता रही हूँ जो लगता है, जो आप खुद महसूस करेंगे कि अगर आपको ये पाथ दिया गया था तो पहली चीज़ तो ये कि अगर परेड की इतनी प्रैक्टिस होती है तो इनको जो है, इन्होंने इस बारे में बात क्यों नहीं की है कि नहीं, कि हम इस चीज़ में इस बात की इंस्ट्रक्शन क्यों नहीं दिए अपने ट्रैक्टर मार्च करने वाले लोगों को कि पाथ क्या है, क्यों ठीक से अवेयर नहीं किए, बड़े सारे सवाल खड़े होते हैं। ठीक है, अगर आप भटक गए, भटक के बाद आप अंदर आएँगे तो जितने वीडियोस हम लोगों ने देखे हैं, जितनी चीज़ें आप देखी हैं, उसमें जो हिंसक तरीके से ये लोग बर्ताव कर रहे हैं जिन्होंने ये झंडा फहराने का काम किया है, भले उन्होंने एक अलग पिलर पे किया है, मेन झंडे को नहीं हार्म हार्म पहुंचाया है, लेकिन इसकी इंटेंशन गलत है। किसी भी तरीके का जो धार्मिक झंडा है वो आप वहाँ पे किसान आंदोलन में धार्मिक झंडा क्या कर रहा है, किसान आंदोलन में जो है पूरी तरीके किसानों की बात है, वहाँ पे किसी भी तरह के धर्म को आप क्यों लेके आए, चाहे वो कोई भी धर्म हो। तो जो यहाँ पे आप ये पाथ अगर आप देखेंगे, ये बॉर्डर है, आप भटक के आ जाएँगे तो आप वापस चले जाएँगे इंस्ट्रक्शन देने पुलिस के। ऐसा तो है नहीं कि आप उसमें मारपीट करने लगेंगे, भैया अंदर आ गए, अरे दिख नहीं रहा है आपको कि आप परेड हो रही है वहाँ पर। हाई से 26 जनवरी के दिन, मतलब आप ये सोच के देखिए कि देश में एक छोटे मोटे शहर, मेट्रोज की बात मैं नहीं कर रही, छोटे मोटे शहर में 26 जनवरी को वो कोना में झाड़ू लगती है जहाँ पर कभी नहीं लगी होती है। पुलिस जो है उस चौराहे पे, चौराहे पे आपको उस दिन पता चलता है अच्छा यहाँ पे पुलिस होनी चाहिए, सिक्योरिटी बहुत हाई सिक्योरिटी में कंट्री होता है, ऊपर से दिल्ली देश की राजधानी है, वहाँ पे कितनी सिक्योरिटी रही होगी। तो चलिए आप अंदर आए तो ऐसा तो है नहीं कि पुलिस जो है आपके ऊपर डंडे बरसाने लगी, नहीं, आप ज़्यादा प्रभावी ढंग से जो हमने देखे हैं उसी आधार पर हम बात कर रहे हैं कि आप जो है ज़्यादा प्रभावी, ज़्यादा हिंसक नज़र आए। हालाँकि पुलिस चाहती तो वो उस समय पूरे लैस थी चीज़ों से, है कि नहीं, आपके ऊपर गोली चला सकती थी, उसने नहीं किया। ये ट्रैक्टर लेकर आप गए, जो एक ज़्यादा ज़्यादा पुलिस ही इंजर है, जो किसान है वो बहुत ही, एक किसान इंजर हुआ है वो भी उस, उस उसकी गलती से, बहुत हाई स्पीड में ट्रैक्टर जा रहा था, पलट गया था तो वो इंजर हो गया था। तो ठीक है, तो पुलिस ने यहाँ पे बहुत ही शांति का रवैया अपनाया, बहुत ही अच्छा रवैया अपनाया। अब हाल में देखिए, अगर आप अमेरिका की घटना देख लीजिए, जो डेमोक्रेसी का एकदम महान कंट्री बोली जाती है, जहाँ पे आप लोगों को मानते हैं कि इतने सभ्य हैं, उसमें देखिए कि पुलिस वालों ने वहाँ पे हमला किया था, जबकि उन्हीं के देश के सिटीजन थे जो विरोध कर रहे थे, संसद पे जो हमला हुआ हाल ही में। और अब यहाँ पे देखिए पुलिस वालों ने कितनी लीनियंसी से काम लिया, मतलब उन्होंने गोली नहीं चलाई, बारूद नहीं फेंका, दे वर लाइक कि वो सिर्फ डिफेंड कर रहे थे। काफ़ी ज़्यादा संख्या में जो पुलिस हैं वो हॉस्पिटल में एडमिट हैं अभी, उनका भी अलग विरोध है कि भाई हम अपना काम कर रहे थे और क्यों हमारे साथ ऐसा किया गया। तो कहीं ना कहीं बैकफुट पे थे। तो यहाँ पे सिंपैथी जो है ज़ाहिर सी बात है एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ़ जाएगी। हाँ, बात मैं मानती हूँ, एक बात ये भी निकल के आ रही है कि कैसी सुरक्षा दे रहे थे, ऐसी सुरक्षा देनी चाहिए पुलिस वालों को, जब किसान से सुरक्षा नहीं दे पाए तो उसे क्या कहते हैं, कोई बाहरी हमला हो गया, तालिबानी हमला हो गया, पाकिस्तानी हमला हो गया, कैसी सुरक्षा देंगे? तो देखिए, पाकिस्तानी हमला कर रहा है, तालिबानी हमला कर रहा है और देश का किसान प्रोटेस्ट कर रहा है। यहाँ पे आपको पुलिस को अप्रिशिएट करना चाहिए मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से। तो उसने कोई गोली बारूद तो चलाई नहीं, कल को अभी चला देता किसान, यही वो लोग यही कोशिश कर रहे थे। किसान क्या ही बोले, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि खालिस्तानी थे, जो भी थे, तो अगर वो उस भेष में थे, जिस भी भेष में थे, आए थे तो किसान के भेष में थे, तो पुलिस ने उनको किसान समझा, ये गलती की, अभी चला देते तो हम लोग हम लोग की दो बातें, हम तो कहते लोग भाई किसान को ऐसे मार दिया, ऐसे मारना चाहिए, उसने नहीं किया। तो ये कहीं ना कहीं यहाँ पे ज़्यादा संख्या में पुलिस ही इंजरी है, उन्होंने बहुत ही सॉफ्टली हैंडल किया है कि हमारे देश के किसान हैं। तो ये चीज़ जो है ये बहुत ही अच्छी बात है। अब इसमें तीसरा थॉट क्या रहा है कि आर्मी के लोग वहाँ खड़े होने चाहिए थे। भैया आर्मी के लोग, आर्मी किसके लिए है? बॉर्डर में आर्मी में और पुलिस में यही अंतर है, दोनों के अलग अलग अधिकार हैं, दोनों के तौर तरीके अलग हैं। जो आर्मी बनाई गई है वो किसके लिए है? देश के बाहर के लोगों से लड़ने के लिए बनाई गई है, ठीक है। बाहर ये भी तो खबर जाती है कि भैया देश में ऐसे हालात हो गए हैं, आ, मतलब गृह युद्ध के हालात हो गए हैं कि आर्मी खड़ी करनी पड़ी। ये बात भी तो हो जाती कि नहीं 26 जनवरी का दिन था और भला बनाइए कि कोई बाहर का वो नहीं आया था, गेस्ट नहीं आया था, नहीं तो वो और ही बेइज्जती हो जाती। अभी तो जो हुई है वो हुई ही है। तो वहाँ पे पुलिस जो है, यहाँ पे पुलिस की बुराई करना मुझे पर्सनली मुझे पुलिस की बुराई करना ठीक नहीं लग रहा है, क्योंकि उसने अपना काम किया है, क्योंकि उनके सामने किसान खड़ा था, ना कि टेररिस्ट की वो गोली मार देते। ज़्यादा से ज़्यादा पुलिस घायल हो गए, लेकिन उन्होंने उस उन पर कोई हिंसक हमला नहीं किया। तो ठीक है भाई, जो हुआ जैसा हुआ है हम वो दिखा रहे हैं, बात करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये तीनों एरिया पे अगर आप जाएंगे तो ये यहाँ पे बोले कि हम रास्ता भटक गए थे, तो रास्ता भटक गए थे तो मतलब ट्रैक्टर चढ़ाने लगेंगे पुलिस वालों पे, ऐसा तो करेंगे नहीं आप। नॉर्मल अगर आप सोच रहे हैं तो नहीं आप ऐसा करेंगे। तो बोला तो यही जा रहा है। फिर अब यहीं से आया, क्योंकि ये जो निशान साहिब का झंडा फहराया गया है, ये किसका झंडा है? ये है, बोला जा रहा है कि सिख वाले जो बोल रहे हैं खालिस्तानी को, तो ये झंडा वहीं से डिनोट, वही जो निशान है ये उनको वो भी इस्तेमाल करते हैं, तो यहाँ से आ गया खालिस्तानी। कहा यह भी जा रहा है कि खालिस्तानी ही इनकी फंडिंग कर रहे हैं। अब जब ये सारी बात आ रही है, 26 जनवरी घटना आ रही है, क्योंकि 26 जनवरी की इस घटना के बाद नेशनल फ्लैग की इंसल्ट देखने के बाद बहुत लोग इसमें दो पार्ट में डिवाइड हो गए, किसान दो पार्ट में डिवाइड हो गए, देश की सिंपैथी दो पार्ट में डिवाइड हो गए। कुछ लोग कह रहे हैं खालिस्तानियों की वजह से हमारे देश का आंदोलन खराब हो गया, कुछ कह रहे हैं खालिस्तानी ही हैं। तो अलग अलग थॉट निकल के आ रहे हैं, हम वो बता रहे हैं जैसा हुआ है। जब ये सारे थॉट आ रहे हैं तो झंडा इनका खराब हो गया था, इनका पूरा आंदोलन कहा जा रहा था कि अब तो किसान गवर्नमेंट के पास जो है वो पल्ला झाड़ने का एक वो बहाना मिल गया है कि ये लोग खालिस्तानी हैं और अंदर आके विरोध कर रहे हैं और दूसरा तो गवर्नमेंट अब इससे पल्ला झाड़ लेगी, किसान आंदोलन खत्म, ऐसा माना गया। दूसरे यहाँ पे नरेशन ये भी है कि जानबूझ के किसानों को वहाँ तक ले जाया गया ताकि जो है ये, ये आंदोलन खत्म कराया जा सके। क्योंकि ऐसा तो हो ही नहीं सकता, ऐसा मैंने सुना है आसपास लोग बोल रहे थे कि ऐसे कैसे पहुँच गए, क्योंकि अभी क्या है किसान बिल आए हुए चार महीने हो गए, 26 जनवरी की घटना भी हो चुकी है, तो ये सारे थॉट कहे जा रहे हैं, लेकिन फैक्ट ऐसा है कि गवर्नमेंट नहीं चाहती कि किसान आंदोलन हो, इसलिए वो चले गए और ऐसा हो गया वैसा हो गया, तो बहुत सारी विवाद है, उसमें आपको नहीं पढ़ना है। हम स्टूडेंट हैं तो जाहिर सी बात है हम अपने काम की चीज़ देखेंगे। तो यहाँ पे कुल मिला के बताना ये था कि खालिस्तानी का इन्वॉल्वमेंट यहाँ से आ रहा है, कहा जा रहा है कि उनको पैसे भी वही दे रहे हैं। अब ये सारे जब 26 जनवरी का घटना आएगा तो उससे किसान आंदोलन कमजोर हुआ, कहा जा रहा है कि बंद हो जाएगा, लेकिन फिर वहाँ पे एक सुपर हीरो की एंट्री हुई, वो कौन है? rakesh tikait। उनके बारे में जान लेते हैं एक प्रीव्यू, कौन है, कहाँ से आए हैं। ये जो है एक बड़े किसान नेता नेता थे। कौन थे? दिवंगत महेंद्र सिंह टिकैत। उनके बेटे हैं, छोटे बेटे हैं rakesh tikait। क्योंकि ये जहाँ से आते हैं सिसौली, वहाँ पे इनके यहाँ की ये है कि जो बड़ा बेटा होता है उसी को पदवी दी जाती है। तो जो अध्यक्ष हैं वो Naresh tikait हैं किसान यूनियन के, क्योंकि किसान बहुत बड़े नेता थे दिवंगत महेंद्र सिंह टिकैत किसान नेता के, तो क्योंकि बड़े बेटे हैं तो Naresh tikait जो है किसान यूनियन के अध्यक्ष बनते हैं। और प्रवक्ता कौन बनता है? प्रवक्ता बनते हैं राष्ट्रीय प्रवक्ता rakesh tikait। इनके बारे में ये कहा जाता है कि भले ही अध्यक्ष Naresh tikait हैं, लेकिन जो चीजें हैं, डिसीजन लेते हैं मेन, वो rakesh tikait लेते हैं। ठीक है, तो 26 जनवरी की घटना के बाद एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें rakesh tikait रो रहे थे। उसके बाद बहुत सारे किसान वहां पे ये मतलब इनके रोने के बाद ऐसा हुआ कि सुपर हीरो की तरह आए और जो किसान आंदोलन कमजोर हो गया था वो और स्ट्रांग हो गया, कमजोर हो गया, लोग वापस से जो है भर भर के पहले के कंपैरिजन में ज्यादा ही किसान जो है rakesh tikait के साथ एकत्रित हो गए, खड़े हो गए। उसमें बहुत सारे नेता शामिल हैं, बहुत सारे लोग शामिल हैं, बहुत सारी राजनीति का विषय है उसमें क्या ही जाना, लेकिन हाँ बता रहे हैं कि ये जो है हो गया। अब rakesh tikait का जब नाम आया है तो उनके बारे में जान लीजिए। ये जो है ऐसा नहीं है कि इनको सिर्फ किसान किसान नेता के तौर पे आप मत देखिए rakesh tikait को। क्यों? क्योंकि इनका एक पॉलिटिकल करियर भी है, जो करियर है जो कि फेल्ड करियर है। मतलब ये इलेक्शन लड़े थे 2007 में मुजफ्फरनगर से और ये इतनी बुरी तरीके से हार गए थे कि इनकी जमानत जब्त की गई थी। तो देख रहे हैं इनका पॉलिटिकल करियर भी चमकाने की कोशिश कर रहे हैं, चमक नहीं पा रहा है। आगे देखिए क्या है, दूसरी बार इन्होंने 2014 में भी जो है अपना भाग्य आजमाया, हालांकि ये जीत नहीं पाए। तो समझ सकते हैं कि इनके लिए हो सकता है हो सकता है कि अच्छा मौका हो। rakesh tikait को आप सिर्फ किसान का प्रवक्ता मत देखिए, उनको एक देख लीजिए, जैसे होता है ना लीडर बनने वाला एस्पिरेंट, जैसे आप I S P C S के एस्पिरेंट हैं, एस एस सी के एस्पिरेंट हैं, टेट के एस्पिरेंट हैं, वैसे वो लीडिंग करियर बनाने के एस्पिरेंट के तौर पर देखेंगे तो आपको ज़्यादा पिक्चर ब्रॉडर लेवल पर समझ में आएगी। ऐसा देखने को लग रहा है जैसे इनकी हिस्ट्री नज़र आ रही है, क्योंकि किसान यूनियन के प्रवक्ता हैं, ठीक है। अब आप ये देखिए कि आपके गांव का एक प्रधान, ठीक है, जो आपके जैसा होता है, लेकिन पाँच साल बाद क्या होता है, उसका चेहरा ज़्यादा ग्लो करने लगता है। तो <laughs> ये आम वो किसान तो है नहीं, जाहिर सी बात है, इनका ओहदा बड़ा है, इनका पॉलिटिकल अप्रोच बड़ा है। कहा जा रहा है, कहने में आ रहा है, जो मीडिया कह रही है कि rakesh tikait जो है वो खालिस्तानियों के हाथ मजबूर होकर ऐसा कर रहे हैं क्योंकि इन सब की फंडिंग खालिस्तानी कर रहे हैं। ये सब बातें उड़ उड़ के आ रही हैं। 26 january की घटना के बाद और तेज़ी से आ रही हैं। पहले जो दबी जुबान पे आ रही थी पिज्ज़ा बर्गर के फॉर्म में कि कहाँ से पिज्ज़ा बर्गर खा रहे हैं, तो हिंट वो उसी तरफ कर रहे थे, डायरेक्ट नहीं बोल रहे थे। 26 january की घटना के बाद जो है ये खुली जुबान में आने लगा कि ये जो है खालिस्तानियों का कांड है। खालिस्तानी को प्रमोट कौन करना चाहेगा, जाहिर सी बात है इसका फ़ायदा डायरेक्टली पाकिस्तान को जाएगा, क्योंकि अगर आप वो क्या करता है, खालिस्तान के मुद्दे को बढ़ाना चाहता है जिस तरीके से, क्योंकि देखिए भारत की इंटेंशन क्लियर है, वो बलूचिस्तान का मुद्दा उठाता है, क्यों बोलता है कि जहाँ इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म होता है बोलता है कि यहाँ पे मानवाधिकार का हनन हो रहा है, ठीक है, तो वो इंटरनल अफेयर में की वजह से वो इस चीज़ को ज़्यादा हवा दे रहा है। पाकिस्तानी मीडिया ने सबसे ज़्यादा इस बात की हवा दी है कि ये यहाँ पे इंटरनल इनके अंदर गृह युद्ध के आसार हैं, लोग खालिस्तान बनाने की मांग कर रहे हैं। मांग अभी से नहीं चली आ रही है, खालिस्तानी की बात आज़ादी के बाद जो है उन्नीस सौ सैंतालीस में ही जो है सिंह, जो सिख लोग थे वो बोले जो खालिस सिख लोग हैं ये इसकी बात कर रहे थे कि हम अलग पंजाब राज्य अलग बनाएंगे। हालांकि इंदिरा गांधी जी ने इस पर बहुत अच्छा काम, मतलब ये चीज़ ख़त्म कर दिया था ऑपरेशन ब्लू के माध्यम से, तो ये बातें एकदम ख़त्म हो गई थी। लेकिन अभी ये करतारपुर कॉरिडोर के बाद ये फिर से खालिस्तानी वाला मुद्दा जो है वो उठ के आने लगा है, जिसका जो मतलब बहुत बड़ा अपीयरेंस आप देखेंगे 26 january की घटना में, ठीक है। अब मैं बात कर रही थी इनके rakesh tikait के बारे में, तो बोला ऐसा जा रहा है, मैं नहीं कह रही हूँ, बोला जा रहा है कि rakesh tikait भी, भी खालिस्तानियों से मिले हुए हैं और रो इसलिए रहे थे क्योंकि खालिस्तानियों ने उनको मारा था। ये सब कहने सुनने की बातें हैं, एग्जैक्ट क्या है कोई नहीं जानता। हालांकि क्योंकि सबके सामने जो लीगल तौर पे है वो किसान यूनियन के प्रवक्ता, राष्ट्रीय प्रवक्ता के रूप में आगे आ रहे हैं। किसान के लोग जिनको सपोर्ट करना है वो भी दो फाट में 26 january के बाद जो है वो बट गए हैं, कुछ लोग इनके साथ हैं, कुछ लोग नहीं इनके साथ हैं। सब राजनीतिक मुद्दे हैं, आंदोलन होते ही इसीलिए हैं, उसमें राजनीतिक भविष्य कुछ का सुधर जाता है, कुछ का बिगड़ जाता है, ये सारे पैटर्न होते हैं। लेकिन जो हुआ था वो बेसिकली जैसा हुआ था वो आपके सामने लेके आए। पूरी बात I hope कि हम रख पाए हों आपके सामने। जो नहीं समझ में आया होगा आप बताइएगा, अगर अलग से उसके बारे में वीडियो बनाना पड़ा तो हम कोशिश करेंगे बनाएंगे। Thank you very much.